हाँ दोस्तों, कैसे हो? तो ठीक है, आप सब जानते हैं NEET के कंप्लीट, NEET फिजिक्स के कंप्लीट सिलेबस को हमने 20 Topic बना रखा है, जिसका हेडिंग हमने पंच दिया है, नहीं 20 पंच है ये। 4 वीडियो सॉल्यूशन आपके पास आ चुके हैं। औसतन एक वीडियो 1.5 घंटे का मानो आप। दोस्तों ये चालीस बीस वीडियो आपको देंगे, मात्र 30 घंटे का खेल है। 30 घंटे में हम तो हेडिंग तो 40 डाल रहे हैं घंटे, बट 30 आवर में पूरी फिजिक्स आप गो थ्रू हो जाएंगे। ठीक है, आज हमारा Topic है momentum conservation, collision and centre of mass. ठीक है डियर, इसके बिना NEET होती नहीं है, बहुत क्लियर सुन लेना है। 26 जुलाई 2020 को याद रखना, इन Topic के बिना NEET नहीं होती, ऐसा मेरा अनुभव है पुराना। ठीक है, शुरू करूं, आ जाओ दोस्तों, ढंग से पढ़ो क्वेश्चन को। वो कहता three particles A B C of equal mass move with equal speed. एक तो ध्यान रखना भैया, स्पीड है और यहां नीचे वेग लिख दिया, गलत है भैया, स्पीड है एक्चुअल भी, चाल है, समान चाल से ये दोस्तों ऐसे देखो, सुनो प्रश्न क्या है कि ये इधर, ये इधर, ये इधर समान चाल से आके टकराए। ठीक है डियर, अब आप जानते हो ये क्या है 120, ये क्या है 120, ये क्या है 120। याद करो जब भी कोई तीन वेक्टर वन एट 120 120 होते हैं तो रिजल्ट क्या हो जाता है जीरो। बहुत कॉमन सेंस की बात है, लोग पेन चलेगा नहीं इसके अंदर। यानी बिफोर Collision इस सिस्टम का लीनियर मोमेंटम क्या है, रेखीय संवेग क्या है, जीरो। क्लियर। तो जब घटना से पहले पहले जीरो है तो फिर भी जीरो होगा, फिर जीरो होगा, ये रूल होता है, आप जानते हो। अब तुम खुद क्या कह रहा है कि टक्कर के बाद ए तेरा विराम अवस्था में आ गया, बी तेरा वी से जा रहा है। तो दोस्तों एक वी से जा रहा है तो उसका मोमेंटम क्या होगा, एम वी। बिफोर Collision क्या था, जीरो। आफ्टर Collision क्या करना, जीरो। ये जीरो कब होगा, जब इसको आप एम वी करोगे तो जीरो हो जाएगा, क्यों एम तो नेगेटिव होता नहीं है। तो डियर हकीकत ये है कि इसकी वेलोसिटी क्या होगी, माइनस we होगी। देखो प्लीज सिंपल कॉन्सेप्ट है, बिफोर Collision मोमेंटम जीरो, क्यों 120 120 1, आप जानते हो 120 120 में जो तीन वेक्टर होते हैं रिजल्ट क्या होता है, जीरो। अब आप देखो कि आफ्टर Collision ए पार्टिकल रुक गया, पीछे दो बचे, दो बचे, दो का जोड़ जीरो करना है। अरे जब मास इक्वल है और उन मोमेंटम का आपको सम जीरो करना है तो कॉमन सेंस की बात है, एक इधर जाएगा एक इधर जाएगा। बोलो हाँ या ना? वो गोली वाली बात है, बंदूक से गोली निकलती है तो वो गोली आगे जाती है, बंदूक पीछे आती है। तो M one V one plus M two V two equal to zero करो तो उसको माइनस लगा दो। क्लियर? तो ये एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन था। तो दोस्तों ये यदि वी वेक्स इधर जा रहा है तो ये वी वेक्स इस तरफ जाएगा। एक को सुनना, इस वी को प्लस कहा तो ये वी अपने आप ही दोस्तों इसके लिए क्या हो गया रे, माइनस we हो गया। यदि डायरेक्शन देता बाई चांस पूछता तो कहते इससे एक किधर जाएगा, इस पथ पे जाएगा। ओके, आंसर हो गया दोस्तों फर्स्ट। ओके थैंक यू. हाँ डियर, देखो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 2 जो है ना, ये दो तीन क्वेश्चन मिलके बन रहा है, तो NEET में इतना लंबा क्वेश्चन तो नहीं आएगा, बट इसके दो सेक्शन बन रहे हैं, वो दोनों अपने आप में क्वेश्चन एग्जाम के, तो थोड़ा हो सकता है आपको सुनने में लंबा लगे, लेकिन इसको अपन ढंग से देखो। देखो दोस्तों, तो बड़ा सिंपल है। A mass of 2.9 kg is suspended from a string of length 50 centimeter and is rest. Another body of mass 100 gram which is moving horizontally with velocity of 150 meter per second strikes it. After striking the two bodies combined together, the tension in the string when it makes an angle of 60 degree with an vertical edge. आ जाओ भाई साहब, अगला क्या पूछता है? द टेंशन निकालना है। चलो जी, आप खाली करो कुछ पेज इसमें, आप इस क्वेश्चन को भूलो। ये प्रश्न बताऊं क्या, देखो ऐसे है, ये कोई एक एल लंबी 50 सेंटीमीटर, थोड़ा लंबा होगा, थोड़ी सी ध्यान से देखो, आराम से कर रहा हूं लो, 50 सेंटीमीटर लंबी रस्सी है जिसका एक बोब लटका हुआ है, जिसका मास क्या है भैया 2.9 केजी। ये गोली मान लो आप तो यार, एक मेरे हाथ में बुलेट है, एक पिस्टन है, मैंने एक गोली छोड़ दी, कितने की रे? 100 ग्राम की, 0.1 केजी की, किस स्पीड से? 150 मीटर पर सेकेंड। अब आप इस रस्सी को भूल जाओ एक बार, ये गोली जाके ब्लॉक के अंदर धस गई, धस गई तो दोस्तों उसके बाद दोनों एक हो गए तो ऊपर गई, बस ए मैं मेरा सिंपल Collision का फंडा ये है, घटना से पहले मेरा एक, एक सब काम लूंगा मैं, बिफोर फिनोमिना आफ्टर फिनोमिना, घटना से पहले घटना के बाद। अब तू जानता भैया Collision इलास्टिक हो या नॉन इलास्टिक हो, linear momentum is always conservate. बस अब तेरा साथ एम क्या है 0.1, वेलोसिटी क्या है 150, इसका एम कुछ भी हो चाहे, वेलोसिटी क्या है जीरो, क्यों किसमें भैया रेस्ट मास ये, ये इसका वेग जीरो है, ओके इक्वल टू ये 3, देख 0.1 ही लिया है, देख 2.9 लिया है, 0.1 लिया है, एग्जाम बहुत कौन से 3 मल्टीप्लाई we dash कह दे, ये तेरा कितना भैया 15, वी डैश इक्वल टू क्या आ गया 5 मीटर पर सेकेंड। ये ले एक क्वेश्चन पूरा हो गया, मेडिकल बात पूरी हो गई। यानी मेरे हाथ में पिस्टन है से मैं गोली छोड़ता हूं तो गोली गुटका किस वेग से ऊपर जाएंगे, आंसर क्या है 5 मीटर पर सेकेंड। बोल हाँ या ना। एक बात यहां तक पूरी हो गई। अब मैं इसको मिटा देता हूं, ले मिटा दूं, अब आ जा। अब वो कहता है डियर कि ये तेरा गुटका, और अब अब घटना स्टार्ट यहां से हो रही है। अब ये गुटका और क्या हो रहा है जिसका मास कितना है 3 केजी और वो 5 मीटर किससे भैया, गुटका कितना है 3 केजी, मास क्या वेलोसिटी क्या है 5 मीटर पर सेकंड से ऊपर जाएगा। ऊपर कहां तक जाएगा ये अगला खुद कह रहा, मैं नहीं कह रहा भैया, कहां तक गया रे 60 डिग्री तक गया। हाँ।
वर्टिकल सर्कुलर मोशन, जो किसको फॉलो करता है? मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन को। अब यहां इसकी वेलोसिटी 5 मीटर पर सेकंड है, ये यहां गया, अब तू जानता है ये एंगल 60, ये तू जानता भाई mg नीचे की ओर है, ये 60 है, तो ये तेरा mg cos 60 इधर की ओर रहेगा, और तेरा एक तू जानता है m स्क्वायर बट्टे आर भी इधर रहेगा, उसको कौन बैलेंस करेगा? ये ले, ये ले, ये ले टी। दूसरा पार्ट है क्वेश्चन का है, ओके। बस अब तेरे सामने सामने है टी इक्वल टू क्या है? mg cos 60 plus m v square by r. लेकिन डियर ये v 5 नहीं है रे भैया, ध्यान जाऊं क्लास का, ये यहाँ का v है, तो तेरे को यहाँ का v निकालना पड़ेगा। मैं कलर चेंज करूं तेरे लिए, इसको मैं P पॉइंट कह दूं, इसको मैं Q पॉइंट कह दूं, तो P की एनर्जी इक्वल टू Q की एनर्जी। क्या P की energy? M G H plus half M V P square, फिर तेरा एम जी एच, यहां से थोड़ा मिटा तो इसको यहां कह दूं, तो ये क्या है? Half M V Q square. अब यहां पर पोटेंशियल क्या है? जीरो, एम से एम कैंसिल आउट, ये तेरा क्या है? VP square by two equal to क्या है डियर? जी एच प्लस क्या है तेरा? V Q square by two. H क्या होता है आप जानते हो ना, ये पढ़ चुके बहुत बार पढ़। ऐसे केस में एच हमेशा क्या होता है? L minus L cos theta. एक क्वेश्चन में चार क्वेश्चन है ये। एल बाहर ले ले, this is one minus cos theta, L fifty centimetre point five metre, cos sixty क्या होता है? वन बाई टू, तो वन बाई टू ये दोस्तों तेरे सामने आ गया, तो ये तेरा फाइव बटे ट्वेंटी आ गया, तो दोस्तों ये एक्चुअल में क्या आ गया? वन बाई फोर आ गया। ओके, तो अब आगे चल देख डियर, तो ये तेरे सामने है वीपी स्क्वायर, यहाँ का वे क्या है? फाइव। मैं फिर कलर चेंज कर लूं तेरे लिए, यहाँ देख, तो ये कितना हुआ? पच्चीस, अब इक्वल टू दो। ये तेरा क्या है? जी, जी कितना होता है? टेन, वो क्या भाई? One by four, one by four का मतलब ten by four, ten by four को मैं तू फाइव बाई टू कह दूं। ओके, वी क्यू स्क्वायर तुझे निकालना है अपॉन दो। अब देख, अब सीधा करता हूं इसको, इधर ला, टू एलसीएम आएगा, ट्वेंटी फाइव माइनस फाइव कितना बचेगा? Twenty, twenty upon two, two two cut गए, तो दोस्तों तेरे सामने सामने वी क्यू की वैल्यू क्या आ गई? रूट ट्वेंटी। बस अब आप इस इक्वेशन पे आओ, देखो एक क्वेश्चन में छह क्वेश्चन हो रहे हैं, चार पांच हो चुके हैं, क्लियर। इस पॉइंट पे वी क्यू क्या है? रूट ट्वेंटी, ए मिटा दूं ले आजा। अब दोस्तों यहां तक होगी ना बात, कोई दिक्कत ही नहीं है। अब तेरे सामने है टी इक्वल टू क्या है रे? M G cos sixty plus M, क्यों बोल दूं इसको? एम क्यू स्क्वायर बटे आर, एक ही बात है, आर बोलो एल बोलो, हमें तो सर्कुलर पाथ की रेडियस चाहिए। आजा डियर, एम बोले तो थ्री, जी बोले तो टेन, कोस सिक्सटी बोले तो one by two, cos sixty बोले तो वन बाई टू, एम कितना है थ्री, ये ट्वेंटी, आर कितना भाई पॉइंट फाइव, लेंथ क्या है धागे की 50 सेंटीमीटर, तो पॉइंट फाइव ए ये ले, इसको इससे कर दे, ले थोड़ा कलर चेंज कर ले तेरे लिए, तो ये कितना हो गया 40, ये ले भैया, ये तेरा 5, ये तेरा 15, ये तेरा 120। दोस्तों टी की वैल्यू है 135 के आसपास। देखो आंसर क्या निकालना भैया 135, ये रहा 130.3, वो जी का मान 9.8 लेंगे, चेंज जाएगा। ओके डियर, ये मिटा दिया मैंने और तेरे सामने आंसर आ गया 135। अब आपको सोचो एक क्वेश्चन कितने क्वेश्चन आ गए, क्यों करवाया? 4-5 कॉन्सेप्ट एक साथ निपटे, किसका? Collision का। अरे पहली बात तो वो अपने आप में क्वेश्चन है, H equal to L minus L cos theta, फिर एनर्जी Conservation, यहाँ की एनर्जी पोटेंशियल, अरे ये एक तरह सरलोक नहीं हो गया क्या यार, एक पेंडुलम नहीं हो गया क्या? तो kinetic plus potential equal to kinetic plus potential. मजा आ गया यार, thank you. देखो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 3 है, ये क्वेश्चन है Collision का, one D collision. One D का मतलब है Collision से पहले और Collision के बाद पार्टिकल्स या बॉब्स जो भी है वो सारी एक ही अक्ष पे मूव कर रही हैं, ठीक है। अब इलास्टिक भी हो सकती है और ये नॉन इलास्टिक भी हो सकती है, तो अपन नॉन इलास्टिक वाली पे बात कर लेते हैं, क्योंकि इलास्टिक में तो ई की वैल्यू 1 हो जाती है, नॉन इलास्टिक में वैल्यू 0 से 1 के बीच कुछ वेरी करती है। 0 और 1 तो प्रैक्टिकल बात नहीं है ना, ये तो मतलब यूं एक आइडल बात है। रियल में मान लो कि वो कहते हैं ई का मान 0.5 आ गया, तो मैं एक कॉमन फॉर्मूला लिख रहा हूं आपके लिए, बस इस पे आप, मैं लिख रहा हूं आपके सामने सामने, इसको आप ढंग से देख लो। आ जाओ भाई, पेज खाली करें। दोस्तों ये मस्त फॉर्मूला है। देखो सबसे पहले अपन we one बनाएंगे, तो we one ऐसे बनाएंगे, सब में एम वन एम टू का भाग, ये स्टेप you one, और यहां भी देखो मैं आपको याद करने तरीका बता रहा हूं आपको, और ये दोस्तों आपका है you to. आ जाओ आप we to में आ जाओ, we to में आप आ जाओ, तो वही तरीका हमारा, तो एम वन एम टू और ये you one, और दोस्तों यहां भी M one plus M two U two, तो यहां तक तो आपको कोई दिक्कत है ही नहीं ना। अब पहला है तो M one minus E M two, M one minus E M two, यहां दोस्तों दो पहले है तो यहां कर दो M two minus E M one, clear. अब आप चलो इसमें थोड़ा सा लो, तो ये वन प्लस ई मल्टीप्लाई टू है ना, देखो ये सेकंड स्टेप है ना, तो टू आएगा, और ये वन प्लस ई ये फर्स्ट स्टेप है ना, तो दोस्तों यहाँ एम वन आएगा। लो जी, मैंने लिखा आपके सामने, एक तरीका दे दिया याद करने को, आप मेरे वीडियो को फिर बार देख लो, इसका फायदा ये है वीडियो क्लास का, आप इसको दोबारा देख सकते हो। ये फॉर्मूले आपको, अब सपोज करो कि हमारी टक्कर पूर्ण प्रत्यास्थ है, परफेक्ट इलास्टिक है, तो ई क्या बन गया वन, तो वन बनते हुए क्या बन जाएगा M one minus M two upon M one plus M two U one plus two M two, ये क्या बन जाएगा टू एम वन, वो क्या बन जाएगा M two minus E M one. Clear, कोई दिक्कत नहीं। और एक स्टैंडर्ड चीज आप जानते हो दोस्तों, ई का एक रियल फॉर्मूला आप सब जानते हो ई का दोस्तों, रियल फॉर्मूला हम सब जानते हैं v1 minus V two बटे u2 minus u1। एक ही बात है, v2 minus v1 करोगे तो u1 minus u2 होगा और v1 minus v2 करोगे तो u2 minus v1। इसका लॉजिक सुनो कैसे यार, ये ऐसे घटना घट रही है, this is u1, this is u2, this is v1, this is v2। आप वेक्टर की बात करो तो इसको रेफरेंस लो ना, तो पहले ये बॉब इसके पास आ रहा है, इसके लिए दूर जा रहा है, तो हकीकत में एक प्लस मानोगे तो इसके रेफरेंस दूसरा अपना वेक्टर साइन क्या होता है माइनस, तो इसलिए डिफरेंस करना होता है v1 minus v2 upon u2 minus u1। फिर सुन लो, v2 minus v1 करो तो यहाँ u1 minus u2 आ जाएगा। E की वैल्यू आप जानते हो जीरो भी हो सकती है और एक भी हो सकती है। पूर्ण अप्रत्यास्थ, परफेक्टली नॉन इलास्टिक, तो E क्या हो गया जीरो। परफेक्टली इलास्टिक तो E की वैल्यू क्या हो गई वन। ये दोस्तों E की वैल्यू निकालने का तरीका है। एक तरीका और भी निकालने का बताऊं आपको मैं, यह बताऊं, एक कोई बॉब है वो h1 ऊंचाई से गिरता है और टकराया, और टकराने के बाद सपोज करो कि वापस h2 ऊंचाई तक उठता है, तो यहां भी सीधा फॉर्मूला है E इक्वल टू होता है root H two by H one. ये भी एक ई निकाले फॉर्मूला, किसी गेंद को छोड़ा, जमीन पे टकराई और वापस वहीं तक आ गई, सुनो 10 मीटर से छोड़ा और वापस 10 मीटर तक आ गई, इसका मतलब वो परफेक्टली इलास्टिक टक्कर है, यानी वहां वो जो टकराई ना सरफेस से, वहां किसी प्रकार का एनर्जी लॉस नहीं हुआ। तो इसका फॉर्मूला हो गया E इक्वल टू रूट। कैसे आते हैं, एक बड़ा प्रोसेस है, पर तो अब 26 जुलाई का एग्जाम है तो शॉर्ट बात करेंगे। E equal to root H two by H one. एक ई का फॉर्मूला ये है, एक ई का फॉर्मूला ये है, और ये दोस्तों हमारा मास्टर फॉर्मूला हो गया। क्लियर? ओके हाँ डियर। अब वो जो मास्टर चाबी आपको मैंने दी, इसको अप्लाई कर दो क्वेश्चन में, क्या फर्क पड़ता है यार। तो साफ कहता है भाई देख, just before impact, just after impact. ऐसा करता हूं मैं, मैं बोर्ड खाली करके एक बार पेपर हाथ में ले लेता हूं, आ जाओ जी। दोस्तों ये ये क्वेश्चन है, ये टू you और ये आपका यू, और उसके बाद ये आपका we one और ये आपका we to. ठीक है डियर, दो चिकनी वस्तुएं हैं और मास नहीं दिया तो सबका मास एम एम मान लिया बस। अब आपको इसका दोस्तों आंसर निकालना है जी। आंसर क्या निकालना है, किस रूप में निकालना है, वो सारी बातें ये यहां पर करेगा। आपको इसमें ई दिया है, कहने का अर्थ ये है कि यहां ई जीरो नहीं है। ठीक है डियर, कोई दिक्कत तो आजा भैया। ई इक्वल टू क्या करेगा, V one minus V two बटे U two minus U one. आजा, वी वन क्या है, अगला खुद कह रहा है भैया वी वन है। ठीक है डियर, ये वी वन है। वी टू क्या है, वी टू है। You to क्या है, यू. यू टू क्या है, यू, और you one क्या है? माइनस टू you. तो ठीक है डियर, तो तेरे सामने सामने इक्वल टू क्या आ गया, ध्यान दे, ई वन है V one minus V two बट्टे क्या हो गया? माइनस यू। कोई दिक्कत नहीं, हटा दे माइनस को, तो V two minus V one कर दे, तो V two minus V one बट्टे यू। आजा भैया, अब आप ऑब्जेक्ट निकाल के आंसर दे रहा है, ए ई बल्टी रहा, देख ए लड़के यही तो है, E multiply U equal to V two minus V one. घबरा मत यार, जैसे कहता वैसे करता जा। ओके थैंक यू दोस्तों। ये रॉकेट का एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है और आप एक सीन देखना, क्वेश्चन बाद में पढ़ते हैं। रॉकेट में अभी ईंधन भरा हुआ है ना, तो ईंधन का, फ्यूल का और रॉकेट का मास है। अब सोचो रॉकेट जाना स्टार्ट हो गया तो समय के साथ धीरे धीरे फ्यूल कंजप्ट होगा ना, फ्यूल कंजप्ट होगा तो उसका मास कम होता जाएगा, रॉकेट ऊपर जाएगी, धुआं पीछे निकलेगा, जो पीछे धुआं निकलता है वो क्या लगाता है? अपथ्रस्ट फोर्स, उससे रॉकेट जाती है एक ऊपर की ओर। ये सब इसके मूल कॉन्सेप्ट है, ठीक है। अब आ जाओ, अब मैं इस क्वेश्चन को मैं रॉकेट का चित्र बनाता हूं पहले तो आप बढ़िया सा, ये आपकी रॉकेट है, ठीक है डियर। अगला साहब कहता है रॉकेट का मास क्या है? एम है। इससे जो गैस निकल रही है, गैस क्या निकल रही है, माना कोई स्मॉल एम गैस निकल रही है तो वो आर है। आर क्या है? डीएम बाई डी टी। साहब कहता ना यार, गैस के लीकेज होने की रेट, तो डीएम बाई डी टी R है, और गैसों का वेग रॉकेट के सापेक्ष वी है, और ये जो रॉकेट इधर जो गैस आ रही है उसका वेलोसिटी क्या है? यू है। तो दोस्तों ये कहता है कि रॉकेट किस एक्सेलरेशन से ऊपर जाएगा। फिर ध्यान सुनो, आप फिजिक्स को मत देखो, एक लाइफ देखो। रॉकेट खड़ी है, फ्यूल अंदर है, रॉकेट है, ठीक है, स्टार्ट हुई, ऊपर जाना शुरू हुई, पीछे धक्का लगता है धुएं का, है ना, धुआं पीछे आता है, उसका धक्का क्या लगेगा? ऊपर की ओर। और अगला साहब कहता है R D M by D T, यानी प्रति पर, पर सेकंड क्या है, स्मॉल एम मान लो। तो दोस्तों आप ये बताओ कि टी सेकंड के बाद इसका कितना मास बचेगा? तो टी सेकंड के बाद इसका मास बचेगा एम माइनस आर टी। भाई एक सेकंड में क्या है, D M by D T R, तो टी सेकंड बाद क्या हो जाएगा, M dash equal to M minus R T. Okay dear, एक बात पूरी होगी। अब तू खुद देख, इस पे एक अपथ्रस्ट फोर्स लगेगा, एफ बराबर डीपी बाई डी टी। डीपी क्या होता है, अपन बहुत बार कर चुके हैं। डीपी दोस्तों क्या होता है, एम यू। अपथ्रस्ट कौन लगा रहा है, रॉकेट नहीं, धुआं लगा रहा है। ओके डियर, तो एफ इक्वल टू you बाहर निकाल। लड़के वो सुन ले रहे, अब तक आपने एम बाहर निकाला था, आज यहां एम वेरिएबल है। तो दोस्तों ये क्या बन गया तेरा, DM by D T. DM by D T क्या है, आर है। तो एफ इक्वल टू क्या आ गया, यू आर. तो यू आर फोर्स है जिसके कारण रॉकेट मूव कर रहा है। कलर चेंज करो तेरे लिए। तो दोस्तों आप जानते हो एफ की दो वैल्यू आ गई, M dash A equal to U R. M dash आएगा ना भाई, एम नहीं, एम डैश। एम डैश क्या है, ये ले M minus R T equal to क्या है दोस्त, यू Multiply R, U multiply R. ध्यान दे क्लास, ये तेरा यू है और ये तेरा मल्टीप्लाई आर, ये ए से मल्टीप्लाई इधर, ये तेरा यू आर है। अब अगले से क्या पूछा तेरे से, स्पष्ट dv by D T पूछा नहीं, ए पूछा है। तो दोस्तों ए की वैल्यू क्या होगी, तेरे सामने सामने है U R upon M minus R T, U R upon M minus R T. ये ले भैया, ये तेरा फर्स्ट आंसर आ गया, बिल्कुल सिंपल एस्पेक्ट है। ओके थैंक यू। एक बार फिर देख लो, रॉकेट ऊपर जा रहा है, धुआं नीचे आ रहा है। ए किसका है, रॉकेट का। यू किसका है, स्मोक, धुआं, जो भी कह सकते हैं पर बस। तो एक एफ तो डीपी बाई डीटी से, एक एफ किससे, एम डैश, एम डैश बोलना पड़ेगा ना कि रॉकेट का मास एम नहीं रहेगा, निकल रहा है ना समय के साथ, तो ये M dash A U R, तो A M minus R T equal to U R. तो दोस्तों ए क्या होता है वो ना, डी यू, एक ही बात है यार, D V by D T कहो चाहे ए कहो। ओके थैंक यू दोस्तों। Question number five, best of collision. ध्यान से बैठ जाओ भाई, जैसे जैसे अगला कहता है वैसे करना सीख लो। Two body A and B of masses 1 kg, 2 kg moving towards each other with velocity 4 meter 1 meter suffer a head on collision and stick together, the combined mass will. खाली कर दे भैया। देख लड़के ये क्या कह रहा है, एक बॉडी ये ए है, एक बॉडी दोस्तों ये बी है। जरा बोलना भाई, इसका मास क्या है 1 kg, इसकी वेलोसिटी क्या है 4 मीटर पर सेकेंड, इसका मास क्या है 2 kg, इसकी वेलोसिटी क्या है 1 मीटर पर सेकेंड। एक बार क्वेश्चन देख लो, ये कह रहा है दोस्तों, स्पष्ट कह रहा है अगला 1 और 2, 4 और 1। अब दोस्तों ये ऐसे मूव कर रहे हैं, क्लियर। अब ये दोनों टकरा गए और टकराने के बाद दोनों एक हो गए। अब इसकी वेलोसिटी क्या है और डायरेक्शन क्या है। टक्कर कुछ भी हो, Collision कुछ भी हो, लीनियर Momentum Conservation रहेगा। अब यहां एक रेफरेंस लूंगा मैं दोस्तों, इसको बेस बनाऊं तो उस वेलोसिटी को मैं उधर लेके जाऊं, तो मैं ये कह दूं ये बॉल भी इधर जा रही है और ये बॉल भी इधर जा रही है, तो दोस्तों इसका जो v है उसके साथ साइन क्या जाएगा, नेगेटिव का, बस ध्यान देना, ठीक है। अब आजा, m क्या है 1, ये क्या है 4, ये माइनस आएगा, देख 2 मल्टीप्लाई 1, और लड़के माइनस क्यों आया, m v 2 1, देख ये इधर आ रहा है, रेफरेंस मैंने उधर ले लिया, ओके इक्वल टू, टक्कर के बाद दोनों एक हो गए ना, तो दो और एक three K G multiply V dash, ये फोर माइनस टू क्या है 2, तो दोस्तों वी डैश की वैल्यू आ गई टू बाई थ्री। अब ध्यान दे क्लास, वी डैश पॉजिटिव आया है, ध्यान दे लड़के, इसका मतलब जो रेफरेंस मैंने माना वही है, तो रेफरेंस मैंने इसको माना है, इसका मतलब जिधर एक केजी की गेंद जा रही है उधर ही मेरा टक्कर के बाद का पिंड जाएगा। क्लियर, बस इतना ही पूछा अगले ने। आजा भैया आंसर में आजा, ए ये ले, साफ कहता है हल्के मास की गति की दिशा में गति करेगा, ये ले।
ठीक है, देख मैं इसको तेरे को खाली करना दोबारा कर दूं, ले मैं रेफरेंस चेंज कर दूं तेरे को, दोबारा कर दूं, खाली करो पेज, ले मैं तेरे को फिर से कर दूं। ये ए, ये बी, ये वन के जी वेलोसिटी चार, टू के जी वेलोसिटी वन, ये इधर, ये इधर, ले इस बार मैं रेफरेंस इधर ले लूं, तो इधर लूंगा ना तो ये मेरा क्या होगा, चार मल्टीप्लाई वन, क्यों इसको इधर रेफरेंस लूंगा तो ये माइनस हो गया, ये तेरा क्या है दो मल्टीप्लाई वन इक्वल टू क्या होगा वही थ्री मल्टीप्लाई वी, तो तेरे सामने क्या है ये देख वी की वैल्यू क्या आ गई, वही minus two by three, answer नहीं बदला, माइनस टू बाई थ्री, तो माइनस का मतलब जो रेफरेंस मैंने लिया उसका उल्टा आएगा। क्लियर, थैंक यू. हाँ डियर, क्वेश्चन नंबर सिक्स, कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, P equal to M V है, सारे कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, कोई रास्ता नहीं है। अगला साहब कहता है which of the following has maximum momentum. तो दोस्तों पहले में तो क्या है हंड्रेड के जी और वेलोसिटी दे रखी है, आज आप सीधा सा है P बराबर एम ए वी, एम तेरा हंड्रेड है, वी तेरा पॉइंट जीरो टू है, तो तेरे सामने सामने कितना आ गया भैया, दो आ गया। ओके बोल हाँ या ना, यूनिट तो रहेगी वो जो यूनिट है P की। अगले में क्या है भैया, ये तेरा P1 हो गया, दूसरे में तेरा क्या है, अगला साहब कहता है फोर के जी weight moving thousand centimetre per second, तो मीटर करेगा तो उसको दस कर दे, तो तेरा m क्या हो गया चार। ओके डियर, और एक बात ध्यान देना भैया, फोर के जी फोर ग्राम है, फोर ग्राम है ना, तो दोस्तों four multiply ten to power minus three और ये तेरा थाउजेंड, तो इसको आप चेंज करें सेंटीमीटर में तो क्या कहोगे, दस की पावर माइनस टू कहोगे, तो ये तेरा तीन तो इससे कट जाएगा दोस्त, ये एक्चुअली तेरे साथ क्या आ गया पॉइंट जीरो फोर आ गया। ठीक है, सिंपल सी कैलकुलेशन है। अब थर्ड में क्या है, इतने ग्राम भार जो इतनी गतिज ऊर्जा के साथ गतिशील है, तो दोस्तों गतिशील है तो मैं जानता हूं P का फॉर्मूला होता है P equal to root two M E. Clear, निकाल दूं आपके लिए। M बोले तो 200 ग्राम, 200 ग्राम का मतलब पॉइंट टू के जी, ई बोले तो टेन टू पावर माइनस सिक्स, ये ले भैया इसका क्या कर ले रूट। ठीक है लड़के, देख ध्यान से देख, 200 ग्राम है तो 200 ग्राम को टू तो टू है, ये टू तो लगा, एम के क्या आ गया 200 ग्राम पॉइंट टू हो गया। तेरा ई क्या है टेन टू पावर माइनस सिक्स है। ओके डियर, तो अपन इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि फोर मल्टीप्लाई टेन टू पावर क्या है, एक दस ऊपर जाएगा तो टेन टू पावर माइनस सेवन हो जाएगा, सीधी सी बात ही है भैया। अब ऐसा कर, इसको अपन सोल्व करेंगे तो दोस्तों इसके सॉल्यूशन से जो इतना छोड़ दें, four multiply ten to minus seven हो गया। अब आप फोर्थ में आ जाओ, फोर्थ ऑब्जेक्ट क्या है, फोर्थ क्या कहता है, 200 ग्राम भार एक किलो एक किलोमीटर गिरने के बाद, तो गिरने के बाद आपको वेग निकालना पड़ेगा। तो आप खुद जानते हो यार, कोई वस्तु यदि एक किलोमीटर गिरती है, यानी कोई वस्तु हजार मीटर गिरती है, तो आप सब जानते हैं यार v इक्वल टू क्या होता है, रूट टू जी एच, कहने की बात ही नहीं है। तो दोस्तों इन सब की गुणा भाग भी करूंगा मैं, तो इसका भी आंसर जो आएगा फोर्थ का, वो लास्ट का आंसर आएगा आपका बीस रूट दो।
ठीक है, तो ये आपके सामने चार आंसर आ गए। फिर से कहता हूं, एग्जाम में आ भी सकता नहीं भी आए, कोई दिमाग की जरूरत नहीं है। यहाँ सिंपली एम वी है, यहाँ सिंपली एम वी है, यहाँ पी बराबर रूट टू एम ई है, यहाँ दोस्तों पी बराबर एम वी है, सिंपली एम वी है, बट we क्या है, रूट है टू जी एच है। तो इन सबको जब गुणा भाग किया तो इसका आंसर दोस्तों फोर्थ बन रहा है। अब सबसे ज्यादा आंसर किसका आ रहा है, फोर्थ का। इसमें गुणा भाग देखना कोई कुछ गड़बड़ नहीं हो जाए। ओके, थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सात बड़ा कॉमन सेंस की बात है। देखो ये एक दो तीन चार पांच छह, ये छह गेंद है ना, और ये दो टकराएंगे। ध्यान से पढ़ो क्या है, and shown in figure six steel balls of identical size are lined up along a straight horizontal plane, frictionless. Friction इसमें नहीं होता है। Two similar balls moving speed u along the plane collide with this row on the external extreme left end. दोस्तों जो कुछ नहीं करना रहे, ये यहाँ टकराएंगे ना तो लास्ट में सीधी सी बात ये दोनों मूव कर जाएंगे यार। तो ये एक दो तीन चार पांच छह ये तो हो जाएंगी, ये सातवीं आठवीं गेंद बोलेंगे इनको, सातवीं आठवीं गेंद यहां से मूव कर जाएंगे। सुनो भाई, एक देखो इधर से एक टकराएगी तो लास्ट हो जाएगी, दो टकराएंगी लास्ट दो जाएंगी, तीन टकराएगी तो लास्ट तीन जाएंगी। सीधा फंडा है, कहीं दिमाग की जरूरत नहीं है। दोस्तों इसका हमारे पास जो आंसर बना वो सेकंड बन गया क्या, सबसे दाईं, ध्यान करना ये लेफ्ट है ये राइट है, तो सबसे दाईं ओर की दो गेंदें, प्रत्येक की चाल u है, गति करके बाकी गेंदें किसमें आ जाएंगी, विराम अवस्था में, क्योंकि मोमेंटम तो सेम रखना पड़ेगा ना अपने को। दो मुंह कर रही हैं तो मुंह दो कराना है, अरे वैसे कॉमन सेंस की बात है यार, दो को मुंह कराना है तो लास्ट तो करेंगे ना, थोड़ी बीच से बाकी जाएगी कोई। ओके थैंक यू। देखो दोस्तों ये एक बहुत कॉमन क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में रिपीट हुआ क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का भाव बताऊं क्या होता है, मैं बता दूं आपको मैं, चलो आप खाली करें पेज को। इस क्वेश्चन का भाव ये होता है कि ये कोई एक रेत का भरा हुआ बोरा है जिसका मास है m और जिसका दोस्तों u2 कहते हैं ना अपन, u2 क्या है इसका जीरो। ये कोई आपकी गोली है जिसका मास है स्मॉल m, जिसको अपन u1 कहते हैं, उसको अगले ने v दिया है, कोई दिक्कत नहीं। इसमें जाके धस गई, धस गई तो इसके बाद दोस्तों ये एक हो गई, एक हो गई तो ये m प्लस m हो गया, और माना इसकी वेलोसिटी v डैश हो गई। क्लियर? लीनियर Momentum Conservation, चाहे आप जानते हो इलास्टिक हो नॉन इलास्टिक हो, हमें मतलब नहीं है। इंपैक्ट से पहले का मोमेंटम और इंपैक्ट के बाद का मोमेंटम, तो पहले मोमेंटम क्या आ रहा है एम वी, इसका तो जीरो हो गया, इक्वल टू जानते class capital M plus small m multiply v dash. What is v dash? V dash is velocity after collision, after collision of combined mass, क्यों गोली बोरे के अंदर है। ओके डियर, तो v dash की equal to small m capital M, थोड़ा जल्दीबाजी नहीं करें, आराम से करेंगे, देखो ये रहा, ठीक है, ये अब बिटा दूं इसको मैं, अब आ जाओ। अगला कहता है एनर्जी में लॉस क्या हुआ, तो सबसे पहले आप बताओ इनिशियल एनर्जी क्या है, इसे मतलब घटना से पहले एनर्जी क्या है, हाफ स्मॉल एम We square बोल हाँ या ना, जरूरत ही नहीं है। आफ्टर इंपैक्ट हाफ एम बोले तो capital M plus small M, बोल हाँ या ना, और वी डैश का स्क्वायर। टक्कर के बाद तो बोला बोरा एक हो गया ना, बस थोड़ा सा गुणा भाग बड़ी होगी तेरे लिए, करनी पड़ेगी भाई, देख कुछ नहीं कर सकता मैं, मैं शॉर्ट भी मार सकता था लेकिन ली दे, मैं पूरी वैल्यू पुट करूं दे तेरे लिए, हो रहा M square V square M plus small M का होल स्क्वायर, बता हाँ या ना, कोई दिक्कत? अब देख इस चीज को तू इसके स्क्वायर से कैंसिल आउट कर दे, तो तेरे सामने सामने ऊपर क्या बचा रहा है, M square V square two capital M plus small M, ये तेरी कौन है रे, ई फाइनल, बता हाँ या ना। बस अब भैया थोड़ी सी करें करेंगे, हिम्मत रख यार, ऐसे मत कर, ऐसे मत कर, हिम्मत मत हार। और ज्यादा कौन है, इनिशियल, ये कॉमन सेंस की बात है, लॉस का मतलब तो देख भाई एक बट्टा दो small M V square minus एक बट्टा दो small M square upon sorry capital M plus M multiply V square. तो तू देख एक बट्टा दो एम स्क्वायर कॉमन ले ले इसमें से, ए, ये ले लिया एक बट्टा दो, मैं केवल तेरा बढ़ा रहा हूं कॉन्फिडेंस की ऐसा होता है। ये क्या बचा रहा है, वन, यहां जैसे एक, यहाँ कॉमन कौन कौन आया, एक बट्टा दो कॉमन आएगा, एक एम कॉमन आएगा, एक वी स्क्वायर कॉमन आएगा, क्या बचेगा बोल बोल, हेलो आया बात का मजा, ये ले, तो ये तेरा half M V square capital M plus small M capital M plus small M minus small M cancel out हो गया, तो ये तेरे सामने क्या है, half M V square capital M upon M plus small. अब बता जा, ठीक है डियर। अब अगला क्या पूछता है, अगला साहब कहता है तो गतिज ऊर्जा की हानि क्या हुई। तो दोस्तों हानि की बात करें तो capital M small M V square upon two M plus M, देख फर्स्ट ऑब्जेक्ट हो गया भैया, क्वेश्चन निकाल ले भैया, क्वेश्चन निकाल ले, ए ये ले फर्स्ट ऑब्जेक्ट आंसर आ गया तेरा। बोलो जी क्वेश्चन नंबर आठ में हमारा फर्स्ट ऑब्जेक्ट हो गया, हो गया, thank you. दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन, अब तक जितने क्वेश्चन किए ना उनका Best क्वेश्चन है यार, ये एग्जाम में आता है ना और फिर लड़का करके आता तो लगता उसको आती है फिजिक्स। बहुत सिंपल प्रॉब्लम है, तो एक पढ़ क्या कहता है, पढ़ लिया। अब मैं मेरी बात पे आता हूं, आजा खाली कर भैया। देखो डियर, ये कोई एक दीवार है, इस दीवार पे कोई पार्टिकल ऐसे किसी वी वेग से जाए और ये टक्कर करे और वापस मुड़ जाए और माना Collision परफेक्टली इलास्टिक है, तो दोस्तों इसका वेग हो जाता माइनस we. Common से देखो, देखो सुनो, मैं इधर जा रहा हूं वी से, वापस मुड़ गया माइनस we. Clear? कब है? जब ये इलास्टिक हो, ये प्रत्यास्थ हो। अब इस प्रश्न, और ये वन डी है, लेकिन तेरे इस क्वेश्चन में टू डी में तो अगला प्लेन में तो मूव कर रहा है और इलास्टिक है नहीं। अच्छा क्वेश्चन अपने आप पे आजा भैया। देखो डियर, ये प्रश्न है, ये दीवार है, ये मैं तेरे समझा दूं ऐसे, ये तेरा एक्स अक्ष है, ये तेरा वाई अक्ष है। ये पार्टिकल देख डियर यहां ऐसे आके टकरा रहा है और टकराने के बाद ये पार्टिकल ऐसे आ रहा है, बोल हाँ या ना, ठीक है डियर। अब इसकी जो वेलोसिटी है किसी पॉइंट पे, वो तो खुद क्या कह रहा है, बोला क्या है, two I plus minus, sorry minus two I minus J है। तो दोस्तों साफ साफ पता लग रहा है, देखो ये कौन है, टू आई कैप है, और तेरे सामने सामने क्या है, माइनस वन जे कैप, यानी इस पार्टिकल का एक्स अक्ष पे वेलोसिटी दो है और वाई पर माइनस वन, यानी ये माइनस को जा रहा है। अब जब ये पार्टिकल टकरा के डियर यहां आएगा, ध्यान दे क्लास, तो इसका जो ये वी वाई कंपोनेंट है ये तो अब भी क्या रहेगा, माइनस वन जे। पर दोस्तों ये जो वी डैश बोलते इसको, ये कंपोनेंट क्या है, सुनना ध्यान से, यदि कोलिजन इलास्टिक होती तो इसकी वैल्यू सीधी मैं क्या कर देता, माइनस दो। बोला है ना, NEET में प्रॉब्लम अपने आप में। यदि ये कोलिजन परफेक्ट इलास्टिक होती तो कुछ नहीं करता कि माइनस दो प्लस दो से जा रहा था और माइनस दो से आ गया। बट दोस्तों ये ऐसा नहीं है, यहां पर इसको आपको निकालना है कि ई की वैल्यू हाफ है। एक बात जानते हैं यार, व्हाट इज ई, घटना के बाद का वेग अपॉन घटना के पहले का वेग, जिसको अपन कहते हैं वी एस और A, S for separating, A for approaching, दूर जाने की पास आने की। ओके, वी एस तेरे को निकालना है ना, ई मल्टीप्लाई यू ए, पास आने कितना आ रहा है टू, तेरे सामने सामने है। तो दोस्तों वी एस इक्वल टू क्या हो गया भाई, टू ई, बोल बोल, और ई की वैल्यू क्या है, हाफ। अगला कहता है दो से दो कैंसिल आउट कर दे दोस्तों, वी एस की वैल्यू वन आ गई, यानी इसकी वैल्यू लड़के वन है, बट डायरेक्शन बदल गई, तो दोस्तों this is minus one. Okay, तो ये माइनस, ये माइनस, ये मेरे भाई सिंपल सी फंडा है, minus I cap minus J cap, ये it's the best of the solution. फिर देख टू आई से गया, इधर से आ रहा है, वापस आया, कंपोनेंट तोड़ने पड़ेंगे तेरे इसमें। फिर से कहता हूं यदि ये क्वेश्चन में इलास्टिक कोलिजन होता तो बहुत सिंपल क्वेश्चन, ये प्लस दो था ये माइनस दो हो जाता, लेकिन दोस्तों कहता फिफ्टी परसेंट नष्ट हो गया, सीधी सी बात है इसमें, तो दो का आधा एक हो गया, ई का मान आधे का मतलब होता है फिफ्टी परसेंट खत्म हो जाना। तो आपके सामने minus I minus J, okay ये आंसर निकाल भैया, माइनस आई माइनस जे दोस्तों, नो का आंसर नंबर तीन, ठीक है डियर, थैंक यू। दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन, देखो इसको हम वेक्टर की सहायता से भी कर सकते हैं, बिना वेक्टर के कॉमन सेंस से भी कर सकते हैं। मैं इसको कॉमन सेंस से करता हूं, उसके बाद वेक्टर से भी कर दूंगा। तो क्वेश्चन पढ़ो क्या कहता है, पढ़ दिया। तो दोस्तों इस क्वेश्चन में सारा खेल डायरेक्शन का है, नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट। अगला साहब कहता है यार एक पार्टिकल पहले इधर जा रहा है, अपने इसको थोड़ा कलर चेंज करके दिखा दें, एक पार्टिकल इधर जा रहा है भैया, कोई भी एम वी वेलोसिटी से। दूसरा पार्टिकल दोस्तों इधर जा रहा है किसी स्पीड सेम है, वेलोसिटी सेम हो सकती नहीं। अब तू खुद देख, इसका P क्या है, mv, इसका P क्या है, mv। तो देखा जाए तो ये एक P, ये भी P और ये भी P, तो इन दोनों का रिजल्टेंट P क्या हो गया, root two P before collision. Common sense की बात है। तो बिफोर Collision दोस्तों क्या है, रूट टू पी, पी क्या है, m multiply we. अब अपन जानते हैं घटना से पहले घटना के बाद दोनों एक हो गए, दोनों एक हो गए तो two M multiply V dash, okay, M से एम कैंसिल आउट कर दे, तो दोस्तों we dash का मान क्या आ गया, v by root two, v by root two. ठीक है, कोई दिक्कत? Thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर इलेवन, यहां तो कुछ फॉर्मूले हैं वो आपको डायरेक्ट याद रखने होंगे, फिर भी लो मैं एक हल्का सा हिंट आपको दे देता हूं, आप क्वेश्चन पढ़ लो पहले क्या है। ये कहता ball falls from the rest from height h, h ऊंचाई से कोई एक बॉल नीचे की ओर गिर रही है, and rebounds of height h by four, ये वापस जाती है किसी एच बाई फोर हाइट से वापस उछलती है। तो कॉमन सेंस की बात है कि ये Collision इलास्टिक नहीं है, इसका आपको ई निकालना है। तो एक तो ई का सीधा फॉर्मूला मैंने आपको पढ़ाया था, ई इक्वल टू होता है root H two by H one, याद रख लो इसको। What is H two, H two क्या है, H by four, this is H, cancel out दोस्तों वन बाई टू। आंसर क्या आ गया आपके सामने सामने वन बाई टू। इलेवन का आंसर क्या हो गया दोस्तों, वन। ओके thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे जाने से पहले या शुरू करने से पहले आप देखो Centre of Mass शब्द काम आ गया है। अब तक हमारे क्वेश्चन जो थे वो हमारे लीनियर Momentum Conservation पे थे, तो Centre of Mass के बारे में थोड़ी सी बात अपन कर लेते हैं। जैसे सपोज करो ये कोई बॉडी है, दिख रही है कैमरे में, ये कोई आपकी बॉडी है, इस पे मैं कोई फोर्स लगाऊंगा तो फोर्स तो पूरी बॉडी पे, बहुत बड़ा, बड़ा, बड़ी बॉडी मान लो, बड़ा, बड़ा सा पिंड है, मैं इसको धक्का दूंगा तो पूरी बॉडी पे फोर्स लगेगा, लेकिन मुझे इसको एक पॉइंट मानना पड़ेगा कि मैं मानूंगा वो सारा मास किसी एक पॉइंट पे सेंट्रलाइज्ड है, बस उसको Centre of Mass कहते हैं। ठीक है डियर, बस ये ध्यान रखना चाहिए इसका। ये एक बड़ा, और ये लीनियर मोमेंट, लीनियर मोशन में काम आता है, रेखीय गति में काम आता है। अब उस दोस्तों वो जो आपने Centre of Mass माना, उसका पोजीशन क्या है, उसके पोजीशन वेक्टर क्या है, उसका स्थिति सदिश क्या है, तो दोस्तों ऐसे निकालते हैं आर सी एम। माना कोई एम वन पार्टिकल है वो आर वन है, एम टू है वो are to है, प्लस एम थ्री है R three plus dash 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 upon M one plus M two. ये सब वेक्टर में भैया, एक बार ध्यान जाओ क्लास का, ये सारे किसमें रहेंगे, वेक्टर में, सब वेक्टर है ये, आर के ऊपर वेक्टर लगा दे। अब यदि मुझे उसका वीसीएम चाहिए, मुझे उसका वेलोसिटी चाहिए, तो M one V one M two V two plus dash dash upon M one plus M two. जब दोस्तों वेलोसिटी है तो एक्सेलरेशन भी होगा, तो मुझे, मुझे इसका ए चाहिए तो वो ए, ए क्या निकालूंगा, M one A one M two A two upon plus dash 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 जितने भी है M one plus M two plus dash dash. देखो भाई एक साथ पढ़ना सीखो यार। आज हम बात कर रहे हैं तेरह मई को, एग्जाम तेरह मई दो हज़ार बीस को, एग्जाम है छब्बीस जुलाई दो हज़ार बीस को। तो अब दोस्तों पूरी थ्योरी की कहानी नहीं कर सकते, वो तो मेरे साथी ने पढ़ा दिया जिस भी कोचिंग पढ़े। ये कॉमन बात है। Centre of Mass का पहला पॉइंट, लीनियर मोशन रेखीय गति का कॉन्सेप्ट है। किसी बड़ी बॉडी का सारा मास तो काम ले सकते नहीं, उसको किसी एक पॉइंट पे मानेंगे, किसी एक पॉइंट पे मानेंगे तो कॉमन सेंस की बात है। मान लो ये सारी इतनी सारी बॉडी है तो इसका कोई सपोज को यहां मान दिस आरसीएम, ये लोकेशन होगी इसकी, सीधी सी बात ही है। पूरी बॉडी थोड़ी पढ़ेंगे पढ़े माना क्या किसके सापेक्ष रेफरेंस होता है हमारा एक्स और वाई ओरिजिनल पॉइंट के सापेक्ष ले ली, फिर उसका कोई वीसीएम होगा, फिर इसका कोई, तो जिसको ये फॉर्मूला याद है अलग से याद नहीं करना, उसको अलग से याद नहीं करना। क्लियर? अब आता हूं मैं क्वेश्चन पे दोस्तों। अब आप क्वेश्चन पढ़ो तो क्या कहता है। Consider a system of two identical particles. One of the particle has an acceleration A while the other is at rest. The center of mass has an acceleration. बोलो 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 भाई, बोलो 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 रे बोलो। M1 A1 M2 A2 upon M1 plus M2। अगला साहब कहता भैया दो एक समान कण से निकाय है, एक कण का त्वरण A है, दूसरा कण स्थिर है। स्थिर है इसका मतलब अपने आप त्वरण क्या हो गया भैया, जीरो हो गया। ये कहानी दोस्तों जीरो हो गई। तो द्रव्यमान केंद्र का त्वरण क्या है, Centre of Mass का एक्सेलरेशन क्या है। अगला साहब कहता दो एक समान है, एक समान का मतलब डियर तेरे सामने सामने m multiply A upon two M, ये कैंसिल आउट है। आंसर क्या आ गया भाई, ए बाई टू का मतलब पॉइंट फाइव, बारह का आंसर आ गया दोस्तों तीन। ये ले हो गया ना, अब पहले समझा दिया ना, फट कर गया तो thank you. आओ भाई ध्यान से करो इस क्वेश्चन को, ये real question Centre of Mass का। पढ़ो क्वेश्चन पढ़ो, पढ़ लिया, आ जाओ। Three point masses M one M two M three placed at corners of mass, सब लिखा हुआ देखो दोस्तों तेरे सामने है। ए पर मास क्या है वन पॉइंट सिक्स, बी पर है टू, सी पर है टू पॉइंट, यहां कोई मास नहीं है। आपको भैया इस निकाय का, इस सिस्टम का Centre of Mass के कोऑर्डिनेट निकालने हैं, एक्स एक्स पे क्या है और वाई पे क्या है। आप, आप खुद देखो, मैं अभी आपको मैंने आरसीएम बताया, तो आरसीएम क्या होता है, X I cap, Y J cap और जेड के कैप। भैया वन डी हो सकता है बॉडी, बॉडी टू डी हो सकती है, बॉडी थ्री डी हो सकती है, बट यहां आप देखो बॉडी आपकी क्या है, टू डी है, थ्री डी नहीं है। तो दोस्तों R C M equal to क्या है, एक्स सी एम बोल दो इसको, आई कैप और Y C M J cap.
तरीका सुनो यार, देखो एक्चुअली आर क्या होता है, कोऑर्डिनेट वो तो वन डी भी होता है, टू डी भी होता है, थ्री डी, हमने थ्री डी कर दिया पहले, थ्री डी है ही नहीं, साफ टू डी दिखाई दे रहा है। तो इसका एक एक्स सी एम, एक वाई सी एम। अब आजा, एक्स सी एम क्या है, एक्स सी एम, अरे सी एम निकालो, सेंटर ऑफ मास है किस पे, एक्स एक्स पे। देख पहली बॉडी कितनी है 1.2, कहां रखी है, सेंटर पे, इसलिए क्या हो गया जीरो। दूसरी बॉडी कहां रखी है दोस्तों, सॉरी दूसरी बॉडी ये, दूसरी कहां रखी है 1.2 मल्टीप्लाई 2। थर्ड बॉडी कहां है, बॉडी का मास तो 2.4 है, बट कहां रखी है, वाई एक्स पे। एक्स एक्स क्या होता है वहां पर zero upon total mass. Total mass क्या है 2.4 और 1.6 कितना हो गया 4, ये आपका 6 आ गया। ये ले मेरे दोस्त, एक्स सी एम की जो वैल्यू है वो तेरी 2.4 अपॉन 6 यानी 0.4 आ गई। बोल हाँ या ना, देख ले आ गई। अब तू वाई एक्स पे आ जा, सॉरी हाँ वाई सी एम पे आ जा। तो वाई सी एम की बात तू करेगा, आ जा वाई सी एम बात कर ले। तो फर्स्ट बिंदु क्या है जीरो, सेकंड क्या है जीरो, वाई के, थर्ड बचता केवल कितना रहे 2.4 मल्टीप्लाई 1 अपॉन वो 6, आंसर क्या आ गया 0.4। तो x भी 0.4, y भी 0.4, ए ये ले, बात समझ रहा है, अरे हाँ है ना, ओके थैंक यू। हाँ डियर, क्वेश्चन नंबर 15 जो है ना, देखो वो कहता है कि सेंटर ऑफ मास की चाल बताओ। तो सेंटर ऑफ मास की स्पीड के लिए आपको पहले बता चुका फॉर्मूला में याद हो तो, याद है क्या, M one V one plus M two V two upon M one plus M two. Clear, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। अब एम वन क्या देखते हैं, सामने सामने है, एम वन क्या है 10, वी वन क्या है उसका 14, एम टू क्या है 4, बट वो किस कंडीशन में है, रेस्ट कंडीशन में। ये तेरा कितना है 14, तो दोस्तों आपके सामने है 114 बाई 14, तो इसका आंसर है 10 metre per second. Okay, 10 metre per second. Okay thank you. दोस्तों इस पेपर में क्वेश्चन नंबर 16, 18 और 25, ये मैंने जब सॉल्यूशन किया तो मुझे लगा तीनों का एक लॉजिक है, 16, 18 और 25, इन सब का एक अर्थ है। अर्थ क्या है कि यदि बाहर से कोई फोर्स जीरो होता है तो आप जानते हो दोस्तों dp equal to D T zero होता है, dp equal to zero होता है तो p equal to क्या हो जाएगा कांस्टेंट, ये ध्यान रखना चीज का। और F जब जीरो होता है तो कॉमन सेंस की बात है, F इक्वल टू क्या होता है ma, ये जीरो है तो A ऑटोमेटिक क्या हो जाता है जीरो, क्योंकि मास तो कभी किसी बॉडी का जीरो हो नहीं सकता, क्योंकि मास जीरो हो गया बॉडी नहीं है फिर तो। तो 16, 18, 25 तीनों एक क्वेश्चन है। क्लियर? आज क्या कहते हैं पढ़ लो। Two particles of different masses initially at rest at distance r apart, due to mutual attraction they approach each other when they are at distance r by 2. The velocity of the center of mass, मतलब ही नहीं है भैया, बाहर से कोई फोर्स नहीं है ना, सुन ले भाई, बाहर से कोई फोर्स नहीं, खत्म बात। तो आंसर क्या हो गया फर्स्ट। ओके डियर, आप क्वेश्चन 18 निकालें।
आओ जी 18 पे आ जाओ। क्या कहता है, A and B initially at rest move toward each other under a mutual force of attraction. Mutual force attraction मतलब बाहर से कोई फोर्स है नहीं है भाई जी, कुछ ही पूछे अगला, इसका आंसर भी क्या हो जाएगा, जीरो। अरे अब आउटर फोर्स नहीं है ना, तो Centre of Mass के मूव मोमेंट नहीं कर सकता। ओके, आप 25 में आ जाओ, ये 25 under the effect of mutual internal attraction, वही बात है, F zero and DP by D T zero जो बताया, तो आपका रेखीय संवेग क्या हो गया, संरक्षित। तो दोस्तों 16, 18, 25 ये तीनों क्वेश्चन एक ही हैं। क्लियर? Okay, thank you. हाँ दोस्तों क्वेश्चन 17 साफ है, the centre of mass of system is always at its geometrical centre, ना कोई जरूरी नहीं है। Is always anywhere inside it, कोई जरूरी नहीं है। Is always outside, कोई जरूरी नहीं। दोस्तों Centre of Mass सेंटर भी हो सकता है, सरफेस भी हो सकता है, अंदर हो सकता है, बाहर हो सकता है। आंसर होगा फोर्थ। यहाँ एक बात मैं आपको याद दिला दूं, one is centre of gravity और one is centre of mass. Centre of mass बाहर हो सकता है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी कभी बॉडी के बाहर नहीं हो सकता। ओके, thank you. दोस्तों क्वेश्चन नंबर 19 Centre of Mass का Best क्वेश्चन है। आप क्वेश्चन पढ़ लो पहले, ये तरीका होता है ऑनलाइन का, पॉज करके पढ़ लिया। अब आ जाओ, मैं इस क्वेश्चन को मेरे हिसाब से आपके डायग्राम बनाता हूं। आ जा भैया, पेज का लेकर, ये इंक है इसकी, ए ये एक सर्कल बनाया। वो कहता है ये जो सर्कल बना इसमें कितनी एक काम आई, सिक्स एम। कितनी काम आई, सिक्स एम। क्वेश्चन पढ़ना। और इसके कोऑर्डिनेट क्या है, ए जीरो जीरो, यानी इसका कोऑर्डिनेट है जीरो जीरो। इसका जो, इसका जो मास है वो कहां मानता है, एक्स भी जीरो और वाई भी जीरो, तो इसके कोऑर्डिनेट है zero zero, x coordinate y coordinate. अब दोस्तों मैं थोड़ा सा इसको ऐसे सिस्टमेटिक बना लूं, एक गोला यहां बनाया, एक गोला यहां बनाया, कलर चेंज करूं तो रेड कर दूं, एक लाइन दोस्तों यहां पर खड़ी कर दी, एक लाइन पड़ी हो गई। अब जरा क्वेश्चन में आना, ये जो गोला है उसका मास क्या, एम, ये देखो सबका मास कितना है, स्मॉल एम, ए रहा स्मॉल एम। ये गोला कहां पर है, तेरे सामने स्पष्ट है, ये, ये, ये लाइन यहां से माइनस ए ए। क्वेश्चन में आजा, वापस आजा दोस्तों, ये गोला कहां है, अब देख ये वाला गोला एम कहां पर है, माइनस ए ए। तो कॉमन सेंस की बात है यार, ये ओरिजिनल पॉइंट है। दूसरा गोला एम कहां पर है, ए ए पर। ये दोस्तों लाइन किस पे है, एक्स एक्स पे, जीरो जीरो। और ये लाइन देखो, आप खुद आओ क्वेश्चन में आओ, बड़ी लाइन जो है साफ कहते हैं, देखो देखो दोस्तों क्या क्या कोऑर्डिनेट है, zero zero minus A A A A zero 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 minus A, वापस क्वेश्चन में आ जा, जीरो माइनस ए ले, एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच, बस। अब तेरे निकालना क्या है, वाइक्स निकालना है, तेरे को वाई सेम निकालना ना केवल, तो वाई सेम निकालेगा तो पहले में तो जीरो हो गया, तो पूरी बात कर ले यार, six M multiply zero, M multiply A, M multiply A, M multiply zero plus M multiply minus A upon ten M.
तो Y C M equal to क्या हो गया दोस्तों, तेरे सामने ऊपर एम ए अपॉन नीचे टेन एम आएगा, ये ले मेरे भाई ए बाई टेन। राजी आजा देख लो कौन सा आंसर है, ए बाई टेन। पता है एग्जाम में क्यों नहीं आ सकता, बड़े प्यार से आएगा। 26 जुलाई 2020 को देखना। Thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 20 थोड़ा सा लैंग्वेज में टिपिकल है, बाकी है बहुत अच्छा। तो साहब कहता कि Centre of Mass, question पढ़ लो पूरा, पढ़ लिया। क्वेश्चन का भाव क्या है, 10 किलो 20 किलो 30 किलो मास के तीन पिंड का द्रव्यमान के अंदर 0 0 0 है। यानी दोस्तों ये कहने का मतलब है ये 60 केजी मास जो है ना वो 0 0 0 पे रखा हुआ है, सीधा साथ ये यार। अब वो कहता है कि 40 केजी का पिंड कहां रखें, 40 केजी का पिंड कहां रखें, माना कि रख दिया एक्स वाई जेड पे, तो Centre of Mass 3 3 3 आ जाए। लड़के लड़के लड़के, Centre of Mass का मतलब है three I cap plus three J cap plus three K cap. मैंने अक्सर ये बात कह रहा हूं, लैंग्वेज जिसको पढ़नी आती है वही जानता है फिजिक्स को। साफ कहता है 10 20 30 केजी का Centre of Mass 0 0 0 है, यानी ये सारे पिंड मतलब एक तीन एक पार्टी हो गई, यहां पड़े हैं। 40 कहां रखा, एक्स वाई जेड पे। ये रखते ही दोस्तों कहीं Centre of Mass जो है ऐसे आ गया कहीं, three I cap plus three J cap plus three K cap. Clear? बस डियर आ जाए, एक साथ कर ले यार, ब्लैक पेन तेरे लिए कलर चेंज कर दें। Three I cap plus three J cap plus three K cap. चल आगे, ये 60 है तो 60 मल्टीप्लाई 0 है, बार बार क्या समझ इसको तेरा मैं। अब इसमें देख, ये देख 40 X I cap plus 40 Y J cap plus 40 Z K cap, ये दोस्तों इसके इक्वल है, बस अपॉन अपॉन 100। क्यों? 10 30 30 60 40 100, बस ये ले, इसको मैं मिटा दूं तेरे लिए, ठीक है डियर। बस अब आजा, तो तेरे सामने क्या है, three I cap plus three J cap plus three K cap equal to equal to forty X I cap plus forty Y J cap plus forty Z K cap upon upon बोल बोल यार अपॉन 100। बस अब देख एक्स क्या है, आई कैप की कंपेयर आई कैप से कर लिया, तो three I cap equal to क्या है, forty X I cap upon hundred. देख बच्चे कट गया तेरा, ये दो, ये तेरा पांच, आई कैप आई कैप कैसे पंद्रह बट्टे दो साढ़े सात, तो एक्स की वैल्यू आ गई साढ़े सात। ऐसे एक्स सात पॉइंट पांच, वाई भी सात पॉइंट पांच, जेड भी सात पॉइंट पांच है। आंसर आ गया। रोल किसका है, लैंग्वेज का। लैंग्वेज पढ़नी आती है तो कहीं कोई दिक्कत नहीं। ओके thank you. आजा आजा, मस्त वाला क्वेश्चन देख क्या कहता है। Two masses m1 m2, m1 greater than m2 are connected by massless flexible and inextricable string passed over massless and frictionless pulley. करना ही पड़ेगा इसको। आजा बीड़ू, ये पुली, एक मास इधर, एक मास इधर, पूरी बात करो भैया, ये एम वन, ये एम टू, साफ कहता है एम वन एम टू से बड़ा है, एम वन एम टू से बड़ा है, तो मोमेंट किधर होगा? इस तरफ है। हेलो, इस तरफ होगा, किससे होगा रे? या भूल गया क्या? M one minus M two बटे M one plus M two multiply G, बता हाँ या ना? क्लियर? अब Centre of Mass निकालना तेरे को, इसका Centre of Mass का क्या निकालना है तेरे को? एक्सेलरेशन निकालना है। अब तू खुद देख, ये ऊपर जा रही है, ये नीचे आ रही है, तो कॉमन सेंस की बात है, ये माइनस जे कैप है और ये प्लस जे कैप है। तो एसीएम क्या होगा? ध्यान दे क्लास, what is ACM? तो एसीएम निकालना हो तेरे को तो याद कर, एसीएम निकालना हो तो तेरा M2 किससे मल्टीप्लाई होगा? जे कैप से, प्लस m1 किससे मल्टीप्लाई होगा? माइनस जे कैप से, अपॉन क्या होता है? m1 plus m2। बोल हाँ या ना? ठीक है डियर, m2, अच्छा इसको मल्टीप्लाई किससे करना पड़ेगा पूरे को अपने को? ए से, वो तो रहेगा रहेगा, वो तो होता ना भाई, आप वो तो अपना ए से निकालते हैं, तो m1 a1 plus m2 तो रहेगा रहेगा। तो डियर ये तेरी वीडियो आ गई। इसमें मुद्दे की बात क्या थी, ये प्लस जे है, ये माइनस जे है, बोर्ड खाली करना भैया। तो डियर तेरा एसीएम क्या आ गया, ध्यान दे क्लास, what is ACM? देख ऊपर जा रहा है ना, m2 J cap minus कर दूं तो कहते हो m1 J cap upon m1 plus m2, multiply क्या है? ए, और ए क्या है तेरे पढ़ा चुका मैं, ए क्या है? m1 minus m2 बटे m1 plus m2 multiply g, वो तो होता ही है, कहने की बात ही नहीं, मल्टीप्लाई जी। अब तेरे सामने आंसर आ गया। अब तो इसमें जे बाहर निकाल ले, जे बाहर निकालेगा तो m2 minus m1 भी तो माइनस करेगा, तो एक बाहर माइनस भी आएगा। ऑब्जेक्ट दिखाना मेरे को एक बार क्या है, ऑब्जेक्ट दिखाना। तो ऑब्जेक्ट में दोस्तों आपने m1 minus m2 का whole square m1 plus m2 g, आजा क्वेश्चन में आजा, होगी बात पूरी। तो दोस्तों तेरे सामने सामने है, आप इसमें से एक माइनस बाहर ले ले, तो ये क्या बचा m1 minus m2, वो m1 minus m2, नीचे m1 plus m2, ऊपर भी स्क्वायर नीचे भी स्क्वायर, g minus, तो ये पर्याप्त इंडिकेट करता है। आंसर में आजा m1 minus m2 upon m1 plus m2 का whole square multiply g, answer हो गया। देख इक्कीस के फर्स्ट, ध्यान ना क्लास, उस माइनस का फर्क नहीं पड़ने वाला, वो तो किसको बताता है, बता दिशा को बताता, वो रेफरेंस है, कोई फर्क नहीं पड़ना इससे। मुद्दे की बात क्या है, सबसे पहले तो हमें फॉर्मूला याद होना चाहिए, m1 minus m2 upon m1 plus m2 multiply g, जैसे पूरी दिखाई दें। अब ये सब प्रैक्टिस से आएगा। फिर दोस्तों हमें क्या एसीएम चाहिए, तो याद करो m1 a1 plus m2 a2 plus dash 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 upon m1 plus m2 plus dash dash dash, आपके सामने।
पूरा कर रहे हैं बोर्ड पे, कहीं आलस नहीं कर रहे हैं भाई। ओके थैंक यू। हाँ डियर, देखो ये क्वेश्चन एग्जाम में NEET में नहीं आएगा, श्योर है, फिर भी करेंगे इसको अपन। इससे एक इंटीग्रेशन का स्टेप मेरे काम आएगा जो मेरे को प्रैक्टिस देगा दोस्तों, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन को आप ध्यान से देखें। एक्चुअली उनके अब तक तो मास ऐसे रखे हुए थे, यहाँ रखे हुए नहीं है मास, यहाँ लीनियर डेंसिटी है, ऐसे मास फैला हुआ है, कंटिन्यूस डिस्ट्रीब्यूशन है मास का, सतत वितरण बोलते हैं ना मास का। ओके डियर, आप देखो क्वेश्चन की भाषा पढ़ो। ये दोस्तों अगला साहब कहता है थ्री एम लंबाई की छड़ का रेखीय घनत्व है जो है, लीनियर डेंसिटी जो है वो lambda equal to two plus x के अकॉर्डिंग वेरी कर रही है। तो कहने का मतलब ये है my dear कि इस रोड की टोटल लंबाई क्या है, थ्री मीटर। अब ध्यान दे क्लास, माना इसके एक किनारे से एक्स डिस्टेंस पे हम कोई एक डीएक्स सेगमेंट ले लें, तो डीएक्स सेगमेंट ले लें तो उसका मास क्या होगा, डीएम। तो दोस्तों क्या होगा डीएम, तेरे सामने सामने क्या होगा, डीएम हो जाएगा लेमडा मल्टीप्लाई डीएक्स। थोड़ा सा ऊपर मेडिकल से, डीएम क्या है, mass of dx length, unit length का कितना है, टू प्लस एक्स। लेमडा is क्या है, ध्यान से देख, लेमडा is density, density का मतलब होता है मास ऑफ यूनिट लेंथ। अब किसका निकालना है, डीएक्स का, तो डीएक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो तेरा डीएम क्या बन जाएगा, डीएम बन जाएगा two plus x multiply dx. ये ले, इस किनारे से एक्स डिस्टेंस पे कोई डीएक्स सेगमेंट है, उसका मास माना कि डीएम है, तो डीएम क्या होगा, लेमडा डीएक्स, लेमडा की वैल्यू दे दी। अब आजा, थोड़ा सा कलर चेंज करके तेरे लिए मैं यहीं इस बात को पूरा कर दूं। अब देख डियर, तेरे को क्या चाहिए, Centre of Mass चाहिए, ठीक है ना, तो तेरे को एक्सीएम चाहिए तेरे को, तो, तो एक्सीएम क्या होगा, इसको मिटा दें तो अपने ध्यान है। एक्सीएम क्या है, एक्सीएम ये रहा, कहां से कहां, जीरो से थ्री, ऊपर क्या है, डिस्टेंस मल्टीप्लाई मास, डिस्टेंस क्या है एक्स, मास क्या है डीएम, नीचे टोटल मास केवल कहां से कहां, जीरो से थ्री एम डीएम। बोला हाँ या ना। ऊपर तो डिस्टेंस मल्टीप्लाई मास होता है, याद है ना, M one x one plus M two x two, नीचे ओनली क्या होता है, मास। क्लियर। अब थोड़े से स्टेप इसमें टिपिकल होंगे, तो मैं तेरे लिए एक बात यहां कर लूं। ये दोस्तों तेरा जीरो से तीन है, एक्स मल्टीप्लाई डीएम, डीएम क्या है तेरा ये रहा, तो एक्स तो बाहर ले ले, डीएम है two plus x multiply dx upon zero से थ्री डीएम, तो डीएम तो डीएम है, डीएम क्या है, लेमडा डीएक्स है, तो अपन ऐसा करते हैं, डीएम क्या है, लेमडा डीएम क्या है? लेमडा मल्टीप्लाई डीएक्स। लेमडा क्या है? टू प्लस एक्स है। ओके डियर, अब इसको मिटा दूं मैं, आगे बढ़ाना मेरे को सीधी सी बात है, प्रश्न को कोई दिक्कत ही नहीं, ये सब तू देख चुका है मेरे साथ, हो गई नहीं बात? मैंने कहा NEET में नहीं आएगा ये, किसी के अंदर NEET में नहीं आएगा, पर जरूरी होता करना क्वेश्चन। अब देख भैया, ये तेरा जीरो से थ्री, ये तेरा two x plus x square को आप डीएक्स के सापेक्ष इंटीग्रेट करें, ये तेरा जीरो से थ्री, व्हाट इज लेमडा? वो रहा लेमडा, लेमडा वो रहा two plus x dx. आजा, अब आजा भैया, टू एक्स इंटीग्रेशन भूल गया क्या, x n plus one upon n plus, आजा two x two by two x three by three, कहां से कहां, जीरो से three upon two x plus x square by two, कहां से कहां भैया, जीरो से थ्री। अब होता है अपर माइनस लोअर। अब इसमें तेरा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा मैं, तो वैल्यू पुट कर, इसका सीधा आंसर आएगा ट्वेल्व अपॉन सेवन। अब ज्यादा फिर तो बहुत लंबा क्लास हो जाएगी, यहां तक मेरा काम था पढ़ाना। Upper minus lower, upper minus lower, तो लोअर तो रहेगा नहीं ना, क्योंकि जीरो जीरो है तो लोअर खत्म हो जाएगा, तो ऊपर भी अपर वैल्यू पुट कर ले, नीचे अपर वैल्यू पुट कर ले, फिर आंसर आ जाएगा। ओके, थैंक यू। हाँ दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री जो है ना, ये एक नॉन इलास्टिक Collision है, इसलिए थोड़ा सा इसमें ई आ जाता है। ध्यान दो, यहाँ कुछ चीजें बड़ी कीमती हैं, आ जाओ। देखो, एक वस्तु को अपन एच वन ऊंचाई से छोड़ते हैं, नीचे आती है। यदि ये Collision इलास्टिक होती तो कहां तक जाती है? एच वन तक, बट इलास्टिक नहीं है तो यहां तक गई है, कितनी गई? एच टू तक। तो कॉमन सेंस की बात है, वापस भी कितना आएगी फिर ये, ये ऐसे जाएगी, वापस भी एच टू तक आएगी, फिर ये कूदेगी, फिर थोड़ा कम हो जाएगी एच थ्री तक, फिर वापस कहां तक आएगी? एच थ्री तक। ऐसे ये डंपिंग करते करते रुक जाएगी, क्योंकि एनर्जी लॉस हो रहा है। बस अब आप इसमें जो फॉर्मूले बनते हैं कॉमन वो सुन लो। E equal to V upon U equal to root H two upon H one equal to T two upon T one. ये ले भैया, फिक्स है। E equal to V upon U बराबर रूट एच टू, एच टू ऊपर है तो टाइम भी ऊपर आएगा, क्लियर। बस अब तेरे सामने सामने है। अब तू देख हाइट कितनी है, चार पॉइंट नौ मीटर, तो ये पहले कितना गिरेगा दोस्त, कितना गिरेगा? चार पॉइंट नौ मीटर। तो इस एच वन का तू टी वन निकाल, तो निकाल लेना यार, कौन मना करता है। देख H equal to U T plus half है जी टी स्क्वायर, एच का मान पांच मान ले, ये जीरो है, ये तेरा हाफ है, जी का मान टेन है, ये तेरा टी स्क्वायर है, ये देख कट गया, टी की वैल्यू वन है, तो इसका मतलब है यहां से यहां तक आने का समय क्या है, एक सेकेंड है। ये एक सेकेंड है, ये कितना समय है निकाल लो, ये निकाल ले यार, तेरे सामने है। ई की वैल्यू क्या है, तीन बट्टे चार। टी टू क्या है तो पता नहीं है। टी वन का मान क्या है, एक है। तो भाई टी टू क्या हो गया, जान दे क्लास, टी टू तीन बट्टे चार। तो यहां से यहां तक जाने में तीन बट्टे चार, तो ये भी समय कितना है, तीन बट्टा चार। तो वो कहता वापस कब टकराएगी, यहां से वापस, तो तीन बट्टा चार जाने का, तीन बट्टा चार आने का, कितना हो गया, तीन बट्टा दो। आंसर आ गया दोस्तों आपका three by two four. Clear, thank you. देखो डियर, ये एक बहुत अच्छी प्रॉब्लम है, ध्यान सुनना। मैं इसका डायग्राम बनाऊंगा, मैं मेरे को फॉर्मूला याद है बट नहीं, मैं फॉर्मूला नहीं बनाऊंगा, मैं इस तरह बनाऊंगा इसको। U one, U two, V one, V two, mass सबके एम एम है इसलिए वो कट जाएंगे, रोल ही नहीं है, ठीक है। अब तो खुद देख दोस्त, एक कहता है एम द्रव्यमान का गोला नियत वेग यू से गति करते हुए समान द्रव्यमान के गति करते हुए, देखो साहब कहता है एम मास का एक गोला नियत गति कर समान मास के अन्य गोले टकरा जो प्रारंभिक स्थिर है, ये, ये भाई ये क्या है, जीरो है, क्लियर। उसके बाद वो कहता है इसका कोफिशिएंट है, तो टक्कर के बाद दोनों गोलों के वेग का अनुपात क्या होगा, दोनों गोलों के वेग का अनुपात है, दोनों गोलों के टक्कर के बाद दोनों गोलों के वेग का अनुपात है, इसका मतलब तेरे को V one by V two निकालना, बोल हाँ या ना, क्लियर। अब तेरे को मैंने सुबह सुबह मतलब इस क्लास में पहले इनिशियल क्वेश्चनों में एक मास्टर फॉर्मूला बताया था, आज आप या खाली कर इसको, पेज खाली कर, भूल गया क्या रहे, V one equal to M one minus E M two M one plus M two multiply U one, one plus E M two M one plus M two multiply U two. मैं इसलिए तेरे सामने लिख रहा हूँ बार बार ताकि तेरी प्रैक्टिस हो जाए इससे। और दोस्तों वी टू इक्वल टू वही बात है, one plus E M one M one plus M two multiply U one, इसमें एम टू पहले आता है, M two minus E M one M one plus M two multiply V two. लड़के लड़के मेरे साथ ढंग से हो जा, मैंने जानबूझ के लिखा तेरे सामने। अब तू खुद कह रहा है कि you to बराबर जीरो, तो ये दुकान तो जीरो खत्म एक झटके में। बस करना क्या है भोले आदमी, आजा। ये तेरा we one क्या बना रहा है, M minus E M by two M U. V two क्या बना रहा है, two M, sorry sorry sorry, ये one plus E वन प्लस ई है ना, one plus E multiply M upon two M multiply U, A divide कर ले यार, टू एम से टू एम गया और यू से यू गया, इसका एम बाहर निकाल ले तो यार आ गया ना रे one minus E plus one plus E, question आना रे one minus E plus one plus E हो गया ना पहला आंसर यार भाई मेरे, आया मजा, थैंक यू डियर। ये एक बहुत सिंपल क्वेश्चन है, एक आपका सीधी सीधी सी बात है कि आपका कोई सिस्टम है, ऊपर जितने एयर है उतने ऊपर में सैंड है, तो निश्चित बात सैंड का मास ज्यादा होना है, तो सेंटर ऑफ मास उधर थोड़ा शिफ्ट होता है। तो अब ये इधर है सी और डी, डी नहीं हो सकता, डी तो बहुत ज्यादा नीचे, तो इसका आंसर क्या करेंगे अपन, सी करेंगे। इसे थोड़ा सा ये अंडरस्टूड है, इसमें ज्यादा बुद्धि की जरूरत है। देखो एक सुना, यहाँ एक प्रश्न बताऊं आपको मैं, कई बार यहाँ ऐसा प्रश्न आता है एग्जाम में, बैठ कर बताओ सेंटर ऑफ मास किधर है, तो सेंटर ऑफ मास में ऐसे लाइन खींच देता है वो, किधर होगा, इस पार्ट में होगा, पी पार्ट में होगा, क्यू पार्ट में होगा। सेंटर ऑफ मास दोस्तों पी पार्ट में होगा, क्योंकि ये बैट का अच्छा तो है बट इससे थोड़ा सा हल्का हो गया। बात तो पड़ी, ऐसे क्वेश्चन आता है, बैट का डायग्राम बना होता है, ऐसे लाइन खींच देता है बीच से, तो इसका एक ही बात है, जब एक डिस्टेंस इक्वल है तो जिधर डेंसिटी ज्यादा है उधर मास ज्यादा, भी एयर भी उतनी है सैंड भी उतनी है, किसमें वॉल्यूम वाइज तो, बट उतने वॉल्यूम सैंड का मास ज्यादा होता है। तो ये भी क्वेश्चन एग्जाम देने गाइड में आया हुआ है। ओके थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 27 है ना, इसमें एक डेरिवेशन है तो निकाल लेते हैं यार, दो तीन क्वेश्चन पहले भी आया, थोड़ा आस करके आजा, पेज खाली कर भाई। देखो भाई ध्यान दे, एक गेंद यहां से आई, फिर यहां गई, फिर ऐसे उछली, फिर ऐसे उछली, ऐसे ये घटना चलती रहेगी आगे। ये डिस्टेंस माना h, तो डिस्टेंस क्या है h1, ये डिस्टेंस क्या होगी h2, ये क्या होगी h3। यहां टकराई पहली घटना, दूसरी टक्कर, तो दोस्तों ये एक फिनोमेना पूरी हुई, फिर ये तो एक एक फिनोमेना हुई, ये दूसरी हुई, ये तीसरी हुई। चले आ जा, तू खुद कहता है E इक्वल टू क्या होता है root H two by H one, तो यहाँ एच वन इसको लिया है मैंने और ये मैंने एच कह दिया। इस Collision के बाद एच वन उछली और एच पहले थी, तो मेरे पास एच वन नहीं है ना, तो देख मेरा एच वन क्या हो गया, मेरा एच वन हो गया ई स्क्वायर एच, बोल हाँ या ना। अब सेकंड घटना में आ, ये तो कौन है एच वन, वो कौन है एच टू, तो दोस्तों यहां जो फिर वो लिख H two by H one. अब तेरे पास एच टू नहीं है तो एच टू क्या होगा, तू खुद देख E square multiply H one, E square H one क्या है वो ही देख तेरा ई स्क्वायर एच, तो देखा जाए तो ई स्क्वायर इसका स्क्वायर एक तरह से ये एच दो बार हो गया। ऐसे तो तीसरी घटना में जाएगा तो तेरा क्या है रही है E equal to H three by H two, तो फिर देख तू एच थ्री क्या है ई स्क्वायर एच टू, तो एच टू में ई पर दो बार आया, एच थ्री में तीन बार आया, तो दोस्तों ऐसे एनवी बार जब घटना घटेगी तो ये टू एन एच फॉर्मूला होता है इसका।
क्लियर? एनवी टक्कर के बाद कितना उछलेगा? एच एन ई की power two N multiply H, N number of collisions है। ऐसे ये जो क्वेश्चन है ये कहता है कि रुकने से पूर्व है इसके द्वारा तय की गई दूरी क्या है। तो दोस्तों यहां भी फिर एक सिंपल फॉर्मूला है जिसको मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, h equal to one plus E square upon one minus E square, ये आपको याद रखना पड़ेगा। जैसे ये डेरिवेशन है वैसे ये भी एक डेरिवेशन है दोस्तों। रुकने से पहले तय की कुल दूरी जो होती है वो h one plus E square upon one minus E square होती है डियर। इसकी वैल्यू पुट कर लो, आप जरा क्वेश्चन में आ जाए लो। तो क्वेश्चन क्या कहता है, रुकने से पहले की डिस्टेंस दोस्तों h one plus E square upon one minus E square, h तो आपका एच है, ई कितना दोस्तों एक one by three upon one by three, ये फोर बाई थ्री, ये टू बाई थ्री। तो दोस्तों सोल्ड करेंगे तो आंसर क्या आ गया, टू एच आंसर आ गया। क्लियर? ये जो बच्चा थोड़ा बहुत ढंग से पढ़ता पता है ये Collision के दो तीन फॉर्मूले हैं जो ई के साथ होने पे आते हैं, और ये टाइम बता दिया, एच बता दी, और टोटल डिस्टेंस कितनी कवर कर लेगा। ओके, thank you दोस्तों। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, बड़ा प्रिय प्रश्न है, ध्यान से देख लो। प्रश्न पढ़ो क्या है। A particle of m moving with velocity v naught strikes a simple pendulum of mass m, मतलब दोनों m m के हैं यहाँ पर, and sticks to it, the maximum height attained by the pendulum will be। आ जा भाई खाली कर, देख मतलब प्रश्न क्या है, खाली करो भैया। ये कोई एक पेंडुलम है, m मास का है, इसका दोस्तों u2 क्या है, जीरो है, ये कोई गोली है, m मास की है, v note वेग से टकराई दोस्तों, टकराने के बाद दोनों एक हो गई। तो सबसे पहले Momentum Conservation से आप टकराने के तुरंत बाद इसकी निकालो वेलोसिटी, तो आप खुद कह रहे हो m v naught plus zero equal to two m, माना कि वेलोसिटी v dash हो गई, तो ये v dash इतना डायरेक्ट कर दो, सीधी सी बात है, चलेगा इतना तो यार। तो v dash का मान क्या आ गया, v नोट बाई टू। कहने का मतलब ये पेंडुलम जो है तेरा इस प्रकार से v naught by two velocity से वहां जाएगा, तो यहां की सारी की सारी काइनेटिक कहां कन्वर्ट होगी, पोटेंशियल में। बस आजा, तो हाफ टू एम, मास कितना हो गया रे, two m v square, two m g h, two m two m cancel out हो गया। तेरे को एच चाहिए तो एच तेरा वी, वी क्या है, v नोट बाई टू, इसको v dash बोल सकते हैं, v नोट बाई टू, एक मिनट मिटा ले इसको, ये v naught by two, v naught का स्क्वायर करेगा तो चार और ये आठ, दिस इज जी एच, ये ले यार h equal to v naught square upon eight g. Answer निकालना भाई, ये ये रहा तेरा फर्स्ट आंसर हो गया, ये तेरे सामने फर्स्ट आंसर आ गया। सिंपल है। अब तक के सारे, अब तो मैं देखा जाए तो नया क्वेश्चन नहीं कर रहा हूं, जो प्रैक्टिस की है उनकी आपको मैं रिवीजन करवा रहा हूं। ओके थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 29 जो है वो क्वेश्चन नंबर 20 फोर है हमारा। देखो अभी जो हमने किया है बिल्कुल 24 में जो मैंने पूरा समझाया, अब उसको मैं यहाँ काम दे रहा हूँ, बार बार टाइम वेस्ट नहीं करूंगा आपका। तो दोस्तों 24 फॉर्मूला बना अपना v1 upon v2 equal to one minus E one plus E. अब अगले की भाषा साफ कहता है दोस्तों, the velocity of second ball, velocity of second ball becomes 3 times of velocity of first ball. ये ले यार, तो तेरा v1 upon v2 equal to क्या है, वन बाई थ्री। ये ले भाई, इसको वन बाई थ्री कर दे तो तेरा 3 minus three E equal to one plus E, इसको इधर ला, दिस इज टू, ये आपका फोर ई, ई इक्वल टू एक बट्टा दो, ई इक्वल टू एक बट्टा दो, आंसर हो गया सेकेंड। Thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 30 जो है ना, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो ध्यान दो, पहली बात तो इस क्वेश्चन की शर्त है कि इसमें ये u2 हमेशा क्या होना चाहिए, जीरो। ये खास बात है इसमें, नहीं तो गड़बड़ जाएगा मामला। इसका ऑलमोस्ट ये है कि u2 zero है और m1 m2 के बीच एक रिलेशन है। पहली कंडीशन, यदि m1 इक्वल टू m2 हो तो वेलोसिटी आपस में चेंज हो जाती है। गांठ मान ले रहे भैया, यदि कोलिजन परफेक्टली इलास्टिक हो, मास इक्वल हो, सुन ले, इस तरफ क्वेश्चन आया नहीं है तो सुन ले, दो बॉडी हैं, मास इक्वल है, ध्यान देना क्लास, और दोनों के बीच इलास्टिक Collision है, तो आफ्टर Collision दोनों की वेलोसिटी आपस में चेंज हो जाती है। क्लियर? तो m1 m2 है तो दोस्तों क्या होगा, v1 का मान तो जीरो हो जाएगा और v2, v2 का मान है वो u1 हो जाएगा। होगा चेंज? क्यों जो आपकी जो सेकंड रुकी हुई थी तो फर्स्ट तो रुक जाएगी, और जो सेकंड रुकी हुई थी वो फर्स्ट से मूव करना शुरू कर देगी। एक बड़ी अच्छी कंडीशन है इसमें, m1 is very very less than m2। मेरे हाथ में गेंद है, एक कोई बॉल है, और मैं दीवार के मारूं तो मेरे हाथ में कौन है, m1, दीवार कौन है, m2, तो बड़ा कौन हो गया, दीवार। वो कंडीशन होगी, दीवार रुकी हुई है, गेंद दोस्तों मैं जिस वेग से टक्कर दूंगा गेंद उसी वेग से वापस आ जाएगी। v1 equal to minus U one, और दोस्तों v2 अब भी क्या होगा, जीरो, दीवार के वेग में कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। ठीक है, अब तीसरी कंडीशन है कि m1 is very very greater than m2। m1 है मैं, और मेरे सामने फुटबॉल पड़ा है, ये मान लो एग्जाम्पल, मैं फुटबॉल किक लगाऊंगा ना, ये एक याद रख ले दोस्तों, फुटबॉल जो है वो मेरा वेग जो है v1 वो तो u1 ही रहेगा, मेरे पांव के कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बट फुटबॉल जो v2 है वो दोस्तों एक्चुअली में आपका क्या हो जाएगा, टू you one हो जाएगा। ये तीन कंडीशन है और इस फॉलो करें तो आंसर कौन सा हो गया, सेकंड हो गया। सुनना एक मिनट।
बट शर्त है इसकी, ये, ये you to zero रखना पड़ेगा इसमें, सेकंड बॉल आपकी रेस्ट में होनी चाहिए। तो याद रखो, अब ऐसा मत मारो, याद रखो, समान मास टकराएंगे चेंज हो जाएगा, लात फुटबॉल के मारेंगे फुटबॉल डबल भागेगा, दीवार पे टकराएंगे तो वापस आ जाएगा, वापस का मतलब क्या हो गया, माइनस, दीवार पे कोई फर्क नहीं पड़ना, ये लॉजिक हो गया इसका, याद हो गया, ऐसे याद करना पड़ेगा इसको। ओके थैंक यू दोस्तों। 31, अरे अभी तो करा दिया यार। अगला कहता है in one dimensional collision of two particle velocities are interchange. ओ भाई सुन ले रहे, वेलोसिटी इंटरचेंज तभी होती है जब टक्कर इलास्टिक हो और मास इक्वल हो। कौन सा आंसर हो गया? ये भैया फर्स्ट आंसर कौन हो गया फर्स्ट, 31 में एक नंबर, क्लियर, थैंक यू। 32 फिर किसी थ्योरी का है, a ball hits the floor and rebounds after an inelastic collision in this case. देखो बच्चों, कोई बॉल ऊपर से टकराई और वापस ऊपर गई, दोस्तों इनइलास्टिक है तो मान के चलना यहाँ एनर्जी का लॉस हो गया, ये वापस उतना ऊपर नहीं जाएगी। पहला है द गेंद का संवेग टक्कर के ठीक बाद और टक्कर के ठीक पहले समान होता है, टक्कर की गेंद की इंटरनल एनर्जी, आपकी एनर्जी मैकेनिकल समान रहती है, गेंद तथा पृथ्वी का कुल संवेग संरक्षित रहता है, गेंद तथा पृथ्वी कुल ऊर्जा संरक्षित रहती है। तो दोस्तों ये ऐसे ही हो जाएगा, total momentum of the ball and the earth is conserved, momentum transfer हो जाता है, एनर्जी लॉस होता है इसमें, मोमेंटम। अच्छा क्वेश्चन अपने आप में, ठीक है ना, ओके थैंक यू। हाँ dear, question number 34, centre of mass की एग्जाम में मतलब इस तरह की प्रॉब्लम आने की खूब संभावना होती है। तो वो साफ कहता है डियर, मैं पूरी बात कर लूं, 200 ग्राम की लोकेशन क्या है, 10 आई कैप मीटर पर सेकेंड। 500 ग्राम की लोकेशन क्या है, 3 I cap 5 J metre per second. Okay dear, अब अगला साफ कहता तेरे से कि तेरे को Centre of Mass की स्पीड निकालनी है, तो Centre of Mass की स्पीड का एक्स कंपोनेंट निकाल, वाई कंपोनेंट निकाल और दोनों को जोड़ देंगे तो आ जा, तो V C M X component vector लगा दे, ऐसे पूरी बात समझ ले। अब देख एक्स डेटा कितना है इसका, 10, 10 किससे मल्टीप्लाई होगा, 0.2 से, प्लस इसका एक्स डेटा कितना है 3, ये किससे होगा मल्टीप्लाई, 0.5 से, अपॉन क्या आएगा 0.7, 200 और 500 700 हो गया ना। अब देख ये तेरा कितना बचा 2, ये तेरा कितना है 1.5, ये तेरा कितना है 0.7। ओके डियर, तो ये तेरा कितना आ गया 3.5, ये कितना है 0.7, ये ले 5, तो 5 आई कैप आएगा। अब 5 आई कैप 2 में आ गया तो फर्स्ट सही है या थर्ड सही है, बात पहले पड़ेगी। अब तू वाई कैप पे आ जा, तो वी सी एम वाई पे आए तो सीधा कर दूं, वाई इसमें 0 है कि उसमें वाई है कितना, 5 मल्टीप्लाई 0.5 अपॉन 0.7, ये काट दे तो 25 अपॉन 7 प्लस में है, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा।
रहा, रहा, ये रहा, ये रहा, ये फाइव आई कैप प्लस पच्चीस बटे सात जे कैप। बहुत नॉर्मल प्रोसीजर करने का। ओके थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन 35, अब मैं आपको सेंटर ऑफ मास की एक तरह से करा रहा हूं प्रैक्टिस, होमवर्क करा रहा हूं आपको। आजा क्या कहता है, वन के जी थ्री के जी मास के ये सदिश हैं, तो द्रव्यमान केंद्र की स्थिति से बताओ। अब भैया मैं ओ लड़के अब सीधा करूंगा सीधे यार, आर एक्स देख एम वन को आई कैप से मल्टीप्लाई कर, तो एक मल्टीप्लाई एक और दोस्तों तीन मल्टीप्लाई माइनस थ्री अपॉन फोर कर दो सीधा, तो ये तेरा आ माइनस, ये देख एक माइनस नौ आठ, तो ये तेरा कितना बच गया माइनस टू आई कैप। अब माइनस टू आई कैप तो कहीं मारा है, चलो ये हो गया। अब आर वाई पर आ जा, तो आर वाई पे क्या करेगा रे, वही है आर वाई पे क्या है टू, टू को किससे मल्टीप्लाई कर, एक से, थ्री किससे मल्टीप्लाई कर, माइनस टू से, माइनस टू मल्टीप्लाई क्या भैया थ्री, डिवाइड किससे करना है वही फोर से, ये तेरा क्या है दो, ये तेरा कितना है सिक्स, छह में से दो चार, तो कितना बच गया एक, वो कौन है माइनस एक, तो दोस्तों ये माइनस जे कैप आएगा, तो minus two I minus J, अपने आप आंसर सेकंड हो गया ना यार, सीधी सी बात है, तीसरा निकालना जरूरत ही नहीं है, निकालूं क्या, तो कहते जे कैप निकाल दे ले, कौन मना करता है, जे कैप निकालना है तो आज यार एक को किससे गुणा कर ले एक से, तीन को किससे गुणा कर ले एक से, किसका डिवाइड कर दे चार से, तीन और एक चार, चार चार एक, ये ले तो आंसर आ गया। ये प्रैक्टिस हो रही है आपकी। Okay thank you. 36 फिर आपकी प्रैक्टिस है। साफ साफ कहता है दोस्तों एक एम मास एक एम एक एम एक ये देखो सुनो, इसको मैं मान लो कि एक नंबर कह दूं, इसको मैं दो नंबर कह दूं और इसको मैं तीन नंबर कह दूं, तो जो एम, एम वन है, ध्यान दे क्लास, उसका है निर्देशांक जीरो ए, जो तेरा एम टू है वो कौन है जीरो जीरो, जो तेरा एम थ्री है वो कौन है ए जीरो, बस ये तो है ना, समझ गए कोऑर्डिनेट। तो ये कहां रखा हुआ वाई पर, तो एक्स जीरो, ये मूल पॉइंट मूल, मूल बिंदु पर आ जा बस। अच्छा M one M two M three M M M है, मैं समझा किया। अब देख पहला कौन है, एक्स एक्स की बात कर, तो एक्स पे क्या करेगा, एक्स सी एम क्या आएगा, देख तेरे सामने एम गुणा जीरो प्लस एम गुणा जीरो प्लस एम गुणा ए अपॉन थ्री एम, ये ले भैया क्या आ गया ए बाई थ्री। ऐसे दोस्त वाई पे देख ले तो वही एम गुणा A, A by three, A by three, A by three, second answer आ गया A by three, A by three. Okay thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 37 डेरिवेशन तो मतलब मेडिकल में ये देखो क्या कहता है, फॉर फॉलोइंग सॉलिड, सॉलिड कौन है खुद कह दिया, सॉलिड कौन जब कह देता है ना तो दोस्तों सेंटर ऑफ मास नीचे से एच बाई फोर पे होता है।
अब ये बंदा कह रहा है कि साहब आप शीर्ष से बताओ, इधर से बताओ, तो कितना बच गया, three H by four. Common sense की बात। एच की वैल्यू क्या देखो बोल रही, four R upon four, cancel out, answer क्या आ गया दोस्तों, three R. Okay thank you. और दोस्तों एक बात और याद कर लो, ये तो सॉलिड था, यदि ये खोखला होता तो ये एच बाई थ्री पे हो जाता है। बस ध्यान करो, कोन सॉलिड होता है तो नीचे से एच बाई फोर, ऊपर से तो अपना निकल जाएगा यार, क्योंकि हाइट एच है। यदि ये खोखला होता, होलो होता तो एच बाई थ्री पे हो जाता, नीचे से, ऊपर तो निकालना पड़ता है। ओके thank you. ऐसे ही थर्टी एट नंबर, ये डायरेक्ट याद रखते हैं भैया आपको, दूसरी दूसरी बात है, ये ऐसा क्वेश्चन है दोस्तों। यहाँ जो Centre of Mass है ना, फिक्स है, वो थ्री आर बाई एट पे होता है, याद रखने पड़ेंगे भाई, कोई इनका डेरिवेशन नहीं कर पाएंगे। थ्री आर बाई एट, वो एच बाई फोर, वो एच बाई थ्री, याद हो गए ना, कर ले नहीं हुए थे यार। ओके thank you दोस्तों। Question thirty nine, totally linear momentum conservation. भैया आप इलास्टिक हैं, आप नॉन इलास्टिक हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, एंगुलर लीनियर मोमेंटम हमेशा क्या होगा, कंजर्वेट। तो सीधा है यार, three identical particle with velocity दे दी अगले ने, collide successfully with each other in such a way that they are form a single. अरे तीनों एक हो गई मिलके यार, सीधी सी बात है। और वो अकेला पिंड है ना, अकेली बॉडी किधर जाएगी? तो दोस्तों सीधी बात है यार, बिफोर Collision आप सीधा कर दूं, देख M V naught I cap minus three M V naught J cap plus five M V naught K cap equal to three I V M V dash. सीधी सी बात है भैया, बस तेरे को एम एम टिका दे, कैंसिल आउट कर दे, A M M cancel out कर दे, we dash चाहिए तो we dash एक काम कर, इस we note को बाहर निकाल ले, तीन इधर ले ले, ये तेरे सामने आई कैप है, ये माइनस थ्री जे है और ये फाइव के कैप है, किसके बराबर है, we dash के बराबर है। ऐसा ऑब्जेक्ट कौन सा हो गया, पहला हो गया। Thank you. हाँ डियर, एक तो भाई क्वेश्चन का करेक्शन है, ये फोर्थ ऑब्जेक्ट है, आंसर भी यही है, तो ये फोर्थ लिखना भूल गए, खास बात नहीं है। दोस्तों क्या कहता है देखो, वो कहता है एक बम विस्फोट के बाद तीन बराबर टुकड़ों में टूटता है। एक बम रेस्ट में है, बम रेस्ट में है लड़के, इसका मतलब है मोमेंटम जीरो। घटना से पहले भी जीरो तो घटना के बाद भी जीरो। इसके तीन टुकड़े हुए, लो मैं थोड़ा सा मेरी भाषा बताऊं, इसके तीन यहां था, इसके तीन टुकड़े हुए, एक गया minus two P I cap, दोस्तों इसका मतलब इधर गया, देखो साफ साफ है, या एक माइनस आई ना, तो this is two P velocity गया। तीसरा गया पी जे, ए ये इधर गया पी प्लस जे। इन दोनों का रिजल्टेंट किधर है, इधर है। इसका जितना इधर रिजल्टेंट है उतना ही रिजल्टेंट आपको सामने करना होगा, तभी इन दोनों का इक्वल एंड अपोजिट टोटल क्या होगा, जीरो। तो कहने का मतलब है इस तीसरे पिंड का वही होगा जो इनका रिजल्टेंट है। तो इसका क्या है, टू पी, उसका पी, अरे भूल गया क्या, two P square plus P square का रूट तो four P plus four P square plus P square root five P, तो पी बाहर आ गया, यार पी रूट फाइव।
हो गया, थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन 41, ये तो एजिट क्वेश्चन नंबर 5 है भैया आपका, 5 नंबर क्वेश्चन ही है, तो क्या बताना इसमें तो, ठीक है, ओके थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 42, देखो इस प्रकार के क्वेश्चन जब आते हैं ना तो आपको लगता है कि शायद इनको पूरा डिस्कस करना होता, पूरा सोल्व, ऐसा नहीं होता है। ये स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, इन क्वेश्चनों में सेकंड बॉल हमेशा रुकी हुई होती है, फिक्स है ये। जब भी क्वेश्चन आएंगे ना देख ले, एम देखो body of mass M moving with velocity V max a head on collision with another body of mass 2m which is initially at rest, fix होता है the loss of kinetic energy of the collided body. इस प्रकार के प्रश्नों में दोस्तों सीधा फॉर्मूला बनेगा delta K upon K equal to four M one multiply M two upon M one plus M two का होल स्क्वायर। सीधी सी बात है। अब तो कर ले यार, फोर एम वन क्या है एम, एम टू क्या है टू एम, ये तेरा एम एम क्या है थ्री एम का होल स्क्वायर, तेरे सामने सामने क्या आ गया eight by nine, eight by nine. अब ये स्टैंडर्ड क्वेश्चन है भैया, ये इसी फॉर्मेट में आएंगे। You to रुका हुआ होगा, एट बाई नाइन नहीं, four M one M two upon M one plus M two का whole square. Okay thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 43, अब तक जितने भी क्वेश्चन हमने किए हैं ना Collision के, उन सब का सार है बटर है यार। और ये एग्जाम आ गया तो मैं दावे से कह सकता हूँ इसको वही बंदा कर सकता है भाई जिसका देखा हुआ हो। नहीं, एग्जाम में दोस्तों इतना समय नहीं होता कि क्वेश्चन को क्रिएट किया जाए, आइडिया क्रिएट किया, जनरेट किया जाए, फिर सोल्व कर लिया जाए। ये प्रैक्टिस इसलिए करते हैं। हाँ, जो लड़के बहुत एक्स्ट्रा उनकी बात नहीं कर रहा मैं, कॉमन बच्चे की बात कर रहा हूँ। जो क्या कहता है अगला, a mass m moves with velocity v and collides another mass 2m at rest. आपने बात देखी, ऑलमोस्ट सेकंड पार्टिकल रेस्ट ही होता है। After collision the first mass move with velocity v by root 3 in a direction perpendicular to the initial direction of motion. Find the speed of second mass after collision. आ जाओ पेज खाली करो भाई। देखो डियर, ऐसा क्वेश्चन है, ये दो पार्टिकल है, इसका मास m, इसका मास 2m, इसका इनिशियल वेग u1 क्या है v और u2 क्या है जीरो। तो घटना से पहले सीधी सी बात है यार, मोमेंटम mv है, किस अक्ष पे है, अक्ष अक्ष पे है। अब मुझे इतना पता है कि घटना के बाद मोमेंटम है वो सारा किस अक्ष पे आएगा, अक्ष अक्ष पे आएगा। लेकिन भाई यहाँ इसने रामायण बिगाड़ दी रहे। क्या रामायण बिगाड़ दी कि ये ले भैया, ये जो m पार्टिकल है ये v बाई रूट थ्री से इधर जा रहा है, तो भाई इस 2m पार्टिकल को किसी एंगल पे भेजना पड़ेगा, तभी तो इसका दो कंपोनेंट होंगे, एक कंपोनेंट उसको खत्म करेगा और एक कंपोनेंट आपका बचेगा। क्लियर? अब ये तेरा थीटा है, तो इसकी वेलोसिटी क्या मान ले, v डैश, तो क्या बना component two m v dash cos theta. इधर क्या बना two m v dash sine theta. मिटा दो उसको तेरे लिए मैं। अब तू देख, इसको खत्म करे दूसरे से, क्योंकि सारा कंपोनेंट कहाँ है, एक्स एक्स पे, तो वो तेरा कौन है, m v by root three equal to two m v dash sine theta. और वो क्या है, इधर एम यू था ना, M V equal to two M V dash cos theta. अब दोनों के स्क्वायर करके जोड़ कर दे भैया, तो square M M cancel out कर दे, तो इसका स्क्वायर क्या है, वी स्क्वायर बाई थ्री, ये क्या है वी स्क्वायर। अब देख ये क्या है, फोर वी डैश का स्क्वायर कॉमन बाहर ले ले, फोर वी डैश का स्क्वायर बाहर ले ले, अंदर क्या बचेगा, sine square theta plus cos square theta, ये क्या हो गया वन, ये इसलिए ये तेरा थ्री, ये तेरा four V square equal to four V dash का स्क्वायर, फोर से फोर कैंसिल आउट, वी डैश क्या हो गया we by root three, answer निकाला भैया, V by root three A V by root three. Okay thank you dear. Question number forty four, ये कोई प्रश्न नहीं है, मतलब एक प्रश्न नहीं, पूरी रामायण है। NEET इसके बिना नहीं होता, मेरा ओपन चैलेंज है, 26 जुलाई को एक ऐसा परसेंटेज चेंज का क्वेश्चन आएगा। मैं आपको परसेंटेज चेंज का एक कॉन्सेप्ट देता हूं, आपको पांच मिनट देता हूं। देखो मैं दोस्तों, जब जब ये परसेंट चेंज आता है तो उसमें क्या करेगा, एक डेटा वो कांस्टेंट करेगा, एक डेटा वो चेंज करेगा और एक आपसे चेंज करवाएगा। तो फॉर्मूला वो बनाओ जिसमें तीनों चीज आए, वेरिएबल आपसे वेरी करवाए वो एंड कांस्टेंट। तो यहां साफ है बॉडी वही है तो मास कांस्टेंट हो गया, मोमेंटम में चेंज कर रहा है, एनर्जी काइनेटिक में चेंज करवा रहा है। देखते ही मेरे को संबंध पता लग गया, P equal to root two M E. Clear हो गया। अब क्या करना आगे, जो बदलता मेरा तरीका है, जो बदलता उसके पीछे वन टू लगाओ और समीकरण एक में समीकरण दो का भाग टिकाओ। जो बदलता उसके पीछे वन और टू लगाओ, दो इक्वेशन बनाओ, एक को दो से डिवाइड कर दो, तो तेरे सामने सामने देख मैं तेरे पूरी बात कर दूं, टू एम ई वन, दूसरा है पी टू, वो क्या है two M E two. Okay dear, अब एक से दो का भाग दे दे, तो पी वन बट्टे पी टू इक्वल टू क्या है भैया, root E one by E two. बोल हाँ या ना, पता कोई दिक्कत। अब दोस्तों ये क्वेश्चन का एक कॉन्सेप्ट होता है, इनको स्टार्ट में करता हूं हमेशा हंड्रेड से। माना पी वन हंड्रेड है तो मेरा पी टू क्या हो गया रहा वन फिफ्टी, सीधी सी बात। परसेंटेज हमेशा स्टार्ट हंड्रेड से करो। ओके, तो ये hundred upon one fifty equal to भाई E one by E two. अब ये तेरे सामने देख क्या है, two by three E one by E two, तो इसका करते स्क्वायर हो जाएगा। तो मैं तेरे लिए थोड़ा साइड में कर दूं इधर, तो ये तेरे क्या हो गया रे, four by nine E two by E one. तो तेरे सामने ई टू क्या आ गया, nine by four E one. तो दोस्तों ई टू की वैल्यू आ गई two point two five E one. अब लास्ट में इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, कितना हो गया टू टू फाइव, दो सौ पच्चीस से। तो शुरू कहां से हुआ था, सौ से, कितना इंक्रीमेंट हो गया एक सौ पच्चीस का। ये आंसर आ गया तेरा।
Clear? Okay, thank you. अब मैं जो तेरे को बात करना चाह रहा था कि इस प्रकार के वेरिएशन में कैसे आते हैं, तो ध्यान दो क्लास। दोस्तों एक सिंपल प्रश्न है, एक सोनोमीटर क्वेश्चन होता है, P equal to root two L T by M, fix question है। वो सब कुछ कांस्टेंट करके मान लो रिलेशन ये निकाल देता है, एन रूट टी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। दोस्तों इसको मैं कहता हूं x directly proportional root y. ऐसा कहीं रिश्ता बन जाए, यदि यहां दो परसेंट का चेंज करोगे तो यहां एक परसेंट का चेंज होगा, यहां चार का करोगे यहां दो का होगा, छह का करोगे तीन का होगा। लेकिन दोस्तों बढ़ाते बढ़ाते यदि तुम यहां इक्कीस परसेंट का कर दोगे तो यहां दस परसेंट का हो जाएगा। याद रखना चीज को, क्यों? हाई पावर इग्नोर करते करते फिर ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है। यदि इक्कीस परसेंट का चेंज कहीं हो और रिलेशन क्या हो, एक्स रूट वाई के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो, तो हमेशा आंसर क्या आएगा रे, टेन परसेंट। क्लियर? इस मेरी बात को तो वापस सुन ले, रिवाइज करके तेरे, तेरे कंप्यूटर को, मोबाइल को पॉज कर फिर सुन ले चाहिए, ठीक है? Thank you. हाँ डियर, क्वेश्चन 45 एक लास्ट क्वेश्चन है आज के पंच फाइव का पंच है, जिसका Momentum Conservation Collision और Centre of Mass चल रहा था हमारा। देखो दोस्तों वो क्वेश्चन, एक बम फट गया, बम का मास एक केजी दिया इसने, चलो फिर इसके तीन टुकड़े हो गए, वन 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 थ्री। अगला कहता है वन वन के जो मास के टुकड़े हैं वो तो गए परपेंडिकुलर, और जो फिर तीसरा भारी है वो किधर जाएगा, खाली करो इसको। देखो डियर, अपन इस one is to one is to three वाले रेशियो में जो चक्कर होने पड़ेंगे, अपन ऐसा करते हैं, अपन इसको मानते हैं एक एम का है, दूसरा एम का है और तीसरा थ्री एम का, लास्ट में कट जाएंगे। तो साफ है, ये एम मास इधर गया वी वेलोसिटी से, दूसरा एम मास इधर गया वी वेलोसिटी से। दोस्तों इसका मोमेंटम क्या है, पी, इसका क्या है, पी। तो सीधी सी बात है, इन दोनों का इधर क्या होगा, रूट टू पी। घटना से पहले मोमेंटम क्या है, जीरो, घटना के बाद दोस्तों जीरो करना है तो सीधी सी बात इतना का इतना मोमेंटम आपको इधर करना पड़ेगा। सीधी सी बात है, vector equal and opposite. Okay dear, तो this is P dash equal to root two P. What is P dash? Three M V dash, mass three M है, वेलोसिटी वी डैश है, this is root two. P क्या है, एम मल्टीप्लाई वी, देख एम से एम कट गया, तो दोस्तों तेरा वी डैश का मान आ गया root three by V. Answer निकालना भैया, root two by three V, root two by three V. Okay okay okay, आगे और चल, अगले ने वैल्यू दे दी root two by three V, V बोले तो पंद्रह दे रखा देखो अगले ने पंद्रह, इसको काट दे तो आंसर है फाइव रूट टू। ये ले भाई सेकंड आंसर हो गया five root two. Okay thank you. दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन और थर्टी थ्री, ये दोनों क्वेश्चन सेम है, ढंग से क्वेश्चन को। तो क्या कहता है, एक नाव है, क्वेश्चन पढ़ लो, लो। अब एक नाव है, उसके इस किनारे एक व्यक्ति चालीस केजी का है, वहां व्यक्ति बीस केजी का है। नाव पानी में खड़ी है, नाव और पानी के बीच में फ्रिक्शन नहीं है, दोनों व्यक्ति चलना स्टार्ट करते हैं, वो इधर आ रहा है, वो इधर आ रहा है, दोनों सेंटर में आ गए।
दोस्तों नाव थोड़ी सी उधर खिसकी, क्यों? ये व्यक्ति पांव से इधर बल लगाएगा, वो एक उधर फोर्स लगाएगा, बट टोटल फोर्स ज्यादा इसका होगा। तो पहली बात तो ये कि नाव हल्की सी इधर खिसक जाएगी, लेकिन इस पे बाहर से कोई फोर्स नहीं लगा है, बाहर से कोई फोर्स नहीं लगा है, इसका मतलब है कि Centre of Mass पहले भी वही था, Centre of Mass बाद में वही है, बस ये इसमें एक ही है, X C M equal to X dash C M. Clear? आ जाओ जी, मैं इसका डायग्राम बनाता हूँ, पेज खाली करें भैया आप। देखो भाई, ये आपकी सपोज करो कोई बोट है, एक बंदा यहां खड़ा है, एक बंदा यहां खड़ा है, ये बंदा 40 केजी का है, ये बंदा आपका 20 केजी का है। बोट का मास कितना भाई? 100 केजी है, ये इसका सेंटर पॉइंट है, और दोस्तों ये डिस्टेंस आपकी 20 है। इसको रेफरेंस मान के आप इसका Centre of Mass निकाल लो। ओके, एक्स सी एम, तो तू खुद जानता है 40 किससे मल्टीप्लाई होगा? 20 से। 100 किससे मल्टीप्लाई होगा? 10 से, प्लस 20 किससे मल्टीप्लाई होगा? 0 से, अपॉन टोटल मास कितना भैया? 160। तो तेरे सामने सामने ये कितना है? 800 और 1000 कितना हो गया? 1800। तो तेरे सामने डियर 1800 बटा 160, ये कैंसिल आउट आ गया, ये तेरा 180 अपॉन 16 आंसर आ गया। क्लियर हो गया ना? ये याद रखना, अभी काम आएगा मेरे। अब दोस्तों इसको मैं मिटा के इस डायग्राम को एक बार आपको दोबारा बनाता हूं। ये इस डायग्राम में मिटा दिया। अब वो क्या कहता है, ध्यान दे क्लास, इसका रेफरेंस बनाना पड़ेगा अपने को। देख ये, ये रेफरेंस पे है, ठीक है, और यहां ये पहले पॉइंट था। अब वो नाव चल के यहां आ गई, ठीक है, ये नाव कितना चल गई? अक्ष, अक्ष से ये तेरा 10 मीटर Centre of Mass यहां है, तो वहां से कितना शिफ्ट हो गया रे? 10 प्लस अक्ष शिफ्ट हो गया। यहां एक बंदा खड़ा हो तो यहां अब भी खड़ा है, सॉरी बंदे दोनों कहां आ गए? सेंटर पे आ गए। सॉरी बंदे दोनों कहां आ गए? बंदे दोनों कहां आ गए? सेंटर पे आ गए। बॉडी भी कहां पर आ गई? मास भी कहां पर आ गया? सेंटर पे आ गया। तो 40, 20 और 100, 160, पूरा का पूरा मास कहां पर आ गया? सेंटर पे। किससे मल्टीप्लाई कर दो? 10 प्लस एक्स से, इक्वल टू क्या था रे? 180 प्लस 16 अपॉन यहां भी किस क्या करोगे रे? 160, मास तो करना पड़ेगा। ये कैंसिल आउट, ये देख तेरा 160 प्लस 16 एक्स इक्वल टू 180। दोस्त इसको इधर रख 16 एक्स को, ये तेरे सामने क्या आ गया? 20, एक्स इक्वल टू क्या आ गया? 20 अपॉन 16, 20 अपॉन 16 मतलब 5 बाई 4, और उधर लेफ्ट साइड में ऑब्जेक्ट निकाल भैया, ये ले 5 बाई 4 टुवर्ड्स टू लेफ्ट, आंसर आ गया। क्लियर? Okay, thank you. हाँ डियर, क्वेश्चन नंबर 33 बिल्कुल वही है क्वेश्चन नंबर 14 जो किया था पहले पढ़ने, उसी पे डिपेंड करता है। ये दोनों क्वेश्चन हम एक साथ इसलिए ले रहे हैं दोस्तों ताकि दोनों का एक कॉन्सेप्ट है। तो क्वेश्चन पढ़ो आप लोग। एम मास का व्यक्ति घर्षण रहित कोई एक एल लंबाई का प्लांक है, उस पर खड़ा है। प्लांक जो है फट्टा मान लो, उसका टोटल मास क्या है, एम बाई थ्री है। तो वो कहता धरातल के सापेक्ष व्यक्ति द्वारा तय की दूरी क्या है। तो साहब कहता man walks to the other end of the plank, if the mass of m by three, the distance that the man moves relative to the ground is. आजा भैया खाली कर। देखो डियर ऐसा है, ये कोई फट्टा है, किस लंबाई का, एल लंबाई का, यहां एक बंदा खड़ा है, क्लियर। इसका मास क्या है, एम। फट्टे का मास क्या है, बोलना दिखाना, क्वेश्चन दिखाना, फट्टे का मान क्या है, M by three, M by three, ठीक है डियर। तो सबसे पहले तो अपन इस, इसको अपन रेफरेंस लेते हैं लोग, तो इस रेफरेंस के सापेक्ष अपन इसका सेंटर ऑफ मास निकालेंगे। देखो फट्टे पे चल रहा है तो वही क्वेश्चन है चौदह वाला, पहले का सेंटर ऑफ मास की पोजीशन और बाद के सेंटर ऑफ मास की पोजीशन चेंज नहीं होगी। तो आप यहां क्या कहोगे, M multiply L plus M by three multiply क्या लिखोगे भाई, इससे कितनी है ये, एल बाई टू, लो जी। तो this is M L plus M L by six. तो दोस्तों this is M L by six M L by seven. ये कौन है, एक्स सी एम है, घटना से पहले का सेंटर ऑफ मास की पोजीशन है, six M L by seven. Clear, कोई दिक्कत? चलो इसको मिटा दूंगा अब। अब तू खुद देख, ये व्यक्ति इस फट्टे पे यहां से चल के यहां आ जाए तो कॉमन सेंस की बात है, फट्टा किधर खिसकेगा, पीछे खिसकेगा नहीं, बड़े बड़ी आदमी ऐसे जाएगा तो पांव से उसको पीछे खिसकाएगा। तो ये दोस्तों चल के यहां तक आ गया लो जी। तो व्यक्ति तो यहां आ गया। अब ये रेफरेंस क्या है, अक्ष, ये डिस्टेंस अब भी तेरी क्या है, एल। अब तेरे को तो इस रेफरेंस से निकालना है, ठीक है डियर, इसे निकालना और distance L by two, total L है ना, ये एल बाई टू। तो इस रेफरेंस से निकालना है तो व्यक्ति का मास क्या है, एम, किससे मल्टीप्लाई करें, एक्स से, प्लस फट्टे का द्रव्यमान क्या है, एम बाई थ्री, किससे मल्टीप्लाई करेंगे रे, x plus L by two. थोड़ा सा बोलने में लगता है, x plus L by two, ये किसके इक्वल है, six M L by seven. बस हो गया, बस डियर। अब इसको आजा कर ले, पूरा कर ले तेरे लिए, एम एक्स प्लस ये देख M X by three plus M L by six equal to six M L by seven. देख इसको जोड़ तो इस तरह क्या होगा, four M X by three equal to, ये तो दोस्त उधर ले, ये तेरा क्या है एम एल बाई सिक्स, ये सॉरी उल्टा कर दिया, seven, seven M L by six है, प्लीज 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 प्लीज, ये seven M L by six है, तो उधर जाएगा ये, तो उधर जाएगा तो एम एल बाई सिक्स बचेगा। तो दोस्तों एक्चुअली क्या बचेगा वो Six M L by six, M से एम कैंसिल आउट, इसको इससे कैंसिल आउट कर दे, ये तेरा टू हो गया, ये तेरा थ्री हो गया। तो दोस्तों एक्स की वैल्यू आ गई थ्री एल बाई फोर। एक्स कितना है? Three L by four. फट्टा कितना चला दोस्तों? देखो ये डिस्टेंस, ये तो three L by four answer नहीं है, रेफरेंस कितना होगा? वो फट्टे में कुल कितना चला? एल। ये शिफ्ट कितना हुआ? थ्री एल बाई फोर। तो L minus three L by four equal to L by four, answer निकालना, equal to L by four. दोस्तों इसका आंसर है अपॉन एल बाई फोर। अच्छा क्वेश्चन है ये। ओके डियर, तो ये आज आपका पांचवा पंच कंप्लीट हो गया। फिजिक्स के टोटल बीस पंच हैं, बीस टॉपिक हैं, पांच कंप्लीट हो गए दोस्तों। Momentum conservation collision centre mass पूरा हो चुका। आज तारीख है तेरह मई, रात को दस बजे हैं, वीडियो खत्म कर रहे हैं। बारह तेरह दो दो शूट किया इसको, कल चौदह तारीख तक तेरे पास आ जाएगा। चौदह मई के पास CLC की यूट्यूब चैनल पे आ जाएगा, फेसबुक पे आ जाएगा। एक बात फिर से कह रहा हूं दोस्तों, आपके अपने CLC इक्कीस मई को eight nine ten pre foundation, eleven twelve foundation, IT, medical target के सारे नए बैचेस स्टार्ट करने जा रही है। दूसरा, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो दो हज़ार बीस की तैयारी को यूं निराशा में बदल चुके थे, यार बीस में नहीं होना, इक्कीस की तैयारी करेंगे, उसके लिए आपके अपने CLC ने क्रैश कोर्स स्टार्ट किया। ग्यारह मई को पहला बैच स्टार्ट हुआ दोस्तों। अठारह मई से आपकी CLC क्रैश कोर्स मेडिकल का दूसरा बैच स्टार्ट करने जा रही है, जहां हिंदी मीडियम अलग है, इंग्लिश मीडियम अलग है, एक सेपरेट व्यवस्था है। बाकी दोस्तों आपको अन्य कोई बात हो तो आप मुझसे व्यक्तिगत बात कर सकते हैं मेरे नंबर पे double nine two eight seven three double eight double eight पे। ओके डियर, थैंक यू, जय CLC.